हेलो सुपर लर्नर्स, आपको मैं कुछ फोटोज दिखाऊंगा और इन फोटोज को देख करके आपको गेस करना है कि हम कौन सा चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं। अब तक अगर आपने गेस कर लिया होगा तो वीडियो को पॉज करके प्लीज नीचे कमेंट्स में लिख देना कि कौन सा चैप्टर हम स्टार्ट कर रहे हैं। जी हाँ, हम स्टार्ट कर रहे हैं life process part 2 from your science part 2, जिसमें हम बात करने वाले हैं रिप्रोडक्शन के बारे में। This whole chapter is about reproduction, about reproductive system. अगर आपको इस चैप्टर का पूरा नोट्स डाउनलोड करना है तो आप हमारे इस Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, Shubham Jha class 10। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, अगर उससे ज्वाइन नहीं होता तो ये Telegram पे सर्च कर लेना। My name is Shubham Jha, an educator by choice, a certified memory coach and a creative learner. And my dear students, हम इस चैनल पे वन शॉट में पूरा का पूरा साइंस कवर कर रहे हैं from class 10 SSC Maharashtra state board. सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जो भी चैप्टर्स मैंने कवर किया है। अब हम लाइफ प्रोसेस पार्ट 2 को स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, रिप्रोडक्शन को मैं डिफाइन कैसे करूंगा, जरा ध्यान से देखना। Reproduction is a process, reproduction एक प्रोसेस होता है in which one living organism produces new living organism of its own kind, जिसमें एक लिविंग ऑर्गेनिज्म अपने जैसा एक दूसरे ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूस करती है। जैसे कि ये पुराने फोटोज में तुमने देखा होगा कि यहाँ पे दो व्यक्ति है, इन्होंने इनमें से किसी एक को रिप्रोड्यूस किया होगा, उसने किसी से शादी करी और फिर उसने इसको प्रोड्यूस किया, तो अपने जैसा एक दूसरा यंग वन, मतलब इंसान का बच्चा इंसान है। फिर देख सकते हो यहाँ पे एक डॉग है जिसके बच्चे डॉग जैसा दिख रहा है, अगर ये प्लांट रिप्रोड्यूस करेगा तो इसका बच्चा प्लांट की तरह दिखेगा, राइट। तो अब दो प्रकार के प्रोसेस है जो हम पढ़ने वाले हैं। जैसे तुमने, मैंने कहा कि रिप्रोडक्शन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें एक लिविंग ऑर्गेनिज्म अपने जैसा दूसरा लिविंग ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस करता है। बट अगर हम रिप्रोड्यूस नहीं करेंगे तो हम मर नहीं जाएंगे। रिप्रोडक्शन अगर ना भी हो तो हम जिंदा रहेंगे, लेकिन कुछ ऐसे प्रोसेस है जो हमारे बॉडी में अगर ना हो तो हम डेफिनेटली मर जाएंगे। एग्जाम्पल के लिए कांट लिव विदाउट प्रोसेस है, जैसे कि न्यूट्रिशन, जैसे कि एक्सक्रीशन, जैसे कि रेस्पिरेशन, जैसे कि सर्कुलेशन। लेकिन हम जिंदा रह सकते हैं रिप्रोडक्शन किए बगैर। आज जब तुम ये वीडियो देख रहे हो तो मेरा कोई बच्चा नहीं है, मैंने एक बार भी रिप्रोड्यूस नहीं किया है, लेकिन मैं जिंदा हूं। तो इससे सबूत मिलता है कि रिप्रोडक्शन के बिना भी हम जिंदा रह सकते हैं। मूविंग फर्दर स्टूडेंट, रिप्रोडक्शन फिर करना क्यों है? Why we have to reproduce? तो reproduction is vital for the survival of the life और for the existence of life on the earth. अब मान लो कि सभी लोगों ने मिलकर के डिसाइड किया कि अभी हम लोग बिल्कुल रिप्रोड्यूस नहीं करेंगे, कोई जानवर रिप्रोड्यूस नहीं कर रहा है, कोई प्लांट अपने जैसा यंग वन रिप्रोड्यूस नहीं कर रहा है, इंसान रिप्रोड्यूस नहीं कर रहा है, बर्ड्स रिप्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं, तो चारों तरफ वीराना हो जाएगा, कुछ एनिमल्स ही नहीं दिखेंगे, कुछ प्लांट्स ही नहीं दिखेंगे, तो एग्जिस्टेंस धीरे धीरे खत्म होने लगेगी। तो इस एग्जिस्टेंस को मेंटेन करने के लिए रिप्रोडक्शन बहुत जरूरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है मेरा आपसे, इन क्वेश्चन का जवाब आपको नीचे कमेंट में देना होता है। I really hope कि आपको ये पता ही होगा। तो क्वेश्चन जरा ध्यान से देखना, डैश प्रोसेस इज नेसेसरी, ठीक है, for the existence of life on the earth, तुम्हें नीचे कमेंट में बताना है।
अच्छा, इस वीडियो को शेयर जरूर करना जिससे हमारा चैनल एक्स्ट्राऑर्डिनरी एक्सपोनेंशियली ग्रो कर सके। तुम सबके कारण ये चैनल ग्रो करेगा, तो सब्सक्राइब भी कर लेना अगर नहीं हो तो इसे। अब देखो यार, रिप्रोडक्शन दो प्रकार का है जो हमें पढ़ना है। एक होता है असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, दूसरा होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। आराम से देखते हैं, ठीक है, एक एक करके देखते हैं। तो बच्चों सबसे पहले जब मैं असेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात कर रहा हूं तो मैं तुम्हें स्क्रीन पे ये प्यारा सा एक फोटो दिखा रहा हूं। ये फोटो एक अमीबा का है, ठीक है। अब यहां पे असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होता है, तो हम इसको यूनी पेरेंटल बोलेंगे। यूनी मतलब एक, पेरेंट मतलब सिंगल पेरेंट। ये यूनिसेलुलर में भी होता है, ये मल्टीसेलुलर में भी होता है। इससे रिलेटेड बच्चे अक्सर एक मिस्टेक करते हैं जिसके बारे में मैं आगे बताऊंगा। यहाँ पे जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो सिंपल ऑर्गेनिजम्स होता है और यहाँ पे माइटोटिक डिवीजन ऑफ सेल होता है। इसके बारे में आप डिटेल में लाइफ प्रोसेस वन में पढ़ सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है। बच्चों अभी यहाँ पे ध्यान से एक और बात सुनो। अगर मैं बात करता हूँ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की, तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में दो पेरेंट्स इन्वॉल्व होता है, एक मेल पेरेंट होता है और दूसरा एक फीमेल पेरेंट होती है। यहाँ पे दो पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं, एक मेल एक फीमेल, और ये कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म में होता है, ठीक है। यहाँ पे दोनों प्रकार के सेल डिवीजन होते हैं वैसे। अभी इसको हम बाई पेरेंटल भी बोल सकते हैं क्योंकि इसमें दो पेरेंट्स हैं। और यहाँ पे ध्यान से सुनो, यहाँ पे सिंगल पेरेंट है तो कौन मेल होगा कौन फीमेल होगा कैसे डिसाइड करेंगे? ऐसा कोई सिस्टम ही नहीं है असेक्सुअल में, ठीक है, ना मेल ना फीमेल, खाली एक सेल वाला होगा, ठीक है। अभी अगर यूनिसेलुलर है तो मल्टीसेलुलर में भी मेल फीमेल का कोई चक्कर नहीं है। अब आगे बढ़ता है question number two, in asexual reproduction multiple parents are involve. तुम्हें बताना है ट्रू या false. Let's move further, comment में बता देना। बच्चों हम बात करते हैं पहले असेक्सुअल रिप्रोडक्शन की। अब असेक्सुअल रिप्रोडक्शन दोनों में होता है, मैंने क्या बोला था, यूनिसेलुलर में भी होता है and it also occurs in multicellular, दोनों में होता है ना असेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो यूनिसेलुलर में जब हम पढ़ने जाते हैं तो हमें बाइनरी फिजन और multiple fission पढ़ना है। एक और है जिसके बारे में आगे बताता हूँ। मगर जब हम मल्टी सेलुलर के अंदर पढ़ेंगे, ठीक है, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन मल्टी सेलुलर, तो हमें बडिंग पढ़ना है, स्पोर फॉर्मेशन पढ़ना है, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन पढ़ना है, रीजनरेशन पढ़ना है और एक और पढ़ना है फ्रेगमेंटेशन। आई रियली होप कि तुम्हें सारी चीजें दिख रही होंगी स्क्रीन पे। अब यहाँ पे ध्यान से सुनो, बडिंग तुमने मल्टी सेलुलर में भी पढ़ा और तुम्हें बडिंग यूनिसेलुलर के अंदर भी पढ़ना है। यहीं पे एक इंपॉर्टेंट चीज मैं तुम्हें बताता हूँ जो बच्चे अक्सर गलत कर देते हैं, तो प्लीज आप ये मिस्टेक मत करना। यहाँ पे जो आप बडिंग पढ़ते हो वो आप पढ़ते हो हाइड्रा में, क्योंकि हाइड्रा क्या है, एक असेक्सुअली रिप्रोड्यूस करने वाला ऑर्गेनिज्म जो मल्टी सेलुलर होता है। और यहाँ पे जब आप बडिंग पढ़ते हो तो आप पढ़ते हो yeast के अंदर, ठीक है। तो इस बात को प्लीज याद रखना। बच्चों को क्या लगता है पता है कि yeast के अंदर असेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन है बडिंग का और हाइड्रा के अंदर सेक्सुअल मोड है। ये गलती मत करना, लिख लो इसको, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। बाइनरी फिजन, सबसे पहले हम समझते हैं बाइनरी फिजन को क्या होता है, क्या होता है बाइनरी फिजन, कैसे होता है, नहीं होता है। तो तीन प्रकार के बाइनरी फिजन है। सबसे पहले एक होता है सिंपल बाइनरी फिजन, एक होता है लॉन्जिट्यूडनल बाइनरी फिजन और एक होता है ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन। अब ये वाला जो बाइनरी फिजन हम पढ़ रहे हैं इसको सिंपल बाइनरी फिजन क्यों कहते हैं? तो देखो यहाँ पे बाइनरी फिजन को समझने के लिए हमने एक एग्जाम्पल लिया अमीबा का। तो ये जो अमीबा तुम देख पा रहे हो इसका कोई भी शेप नहीं होता, ठीक है, there is no shape to this amoeba. और ये जो अमीबा होगा ना, ये किसी भी प्लेन में डिवाइड हो सकता है due to lack of specific shape. ये कैसा भी हो सकता है, ठीक है, कैसा भी, सर्कल, रेक्टेंगल, ट्रायंगल, कैसे भी अरेंज कर सकता है, इरेगुलर शेप का होता है। तो due to the lack of specific shape amoeba can divide in any plane. Amoeba क्या कर सकता है, किसी भी प्लेन में खुद को डिवाइड कर सकता है, और इसीलिए हम इसको बोलते हैं सिंपल बाइनरी फिजन। यहाँ पे तुम्हें सिंपली दिख रहा होगा कि ये क्या हो रहा है। अच्छा भैया ये कैसे होता है, थोड़ा डिटेल में बताओ। तो मान लो कि एक अमीबा है, इसका जो न्यूक्लियस है वो पहले डिवाइड होगा और फिर क्या होगा, साइटोप्लाज्म डिवाइड होगा। मतलब माइटोसिस जैसा कुछ हो रहा है या मियोसिस जैसा कुछ हो रहा है, सोचो, ठीक है। अच्छा समझाता हूँ डिटेल में। देखो सबसे पहले क्या होगा, पेरेंट सेल जो है, ये पेरेंट अमीबा है मान लो, इसके अंदर ये ब्लू कलर का न्यूक्लियस है, ये ब्लू कलर का न्यूक्लियस पहले डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे दो न्यूक्लियस बन चुका है, देखो ये येलोइश ब्लू न्यूक्लियस है, ऑरेंजिश ब्लू न्यूक्लियस है। तो ये न्यूक्लियस पहले डिवाइड होगा, ठीक है, और इससे क्या हुआ, दो न्यूक्लियस बन गया, तो डीएनए डुप्लीकेट हुआ, दो न्यूक्लियस बन गया। उसके बाद क्या होगा, ये जो साइटोप्लाज्म है ऊपर से देखो ये डिवाइड होना स्टार्ट हो गया। Can you people see, cytoplasm ऊपर से डिवाइड होना स्टार्ट हो गया, फाइनली दो डॉटर सेल बन गया। अब मेरा तुमसे एक सवाल है कि यहाँ पे जो बनता है उसको हम डॉटर सेल क्यों कहते हैं, सन सेल क्यों नहीं कहते हैं? इसका जवाब तुम नीचे कमेंट में बताओगे, बड़ा मजेदार है, ठीक है। तो यहाँ पे तुम्हें क्लियरली दिख रहा है कि अमीबा किस तरीके से डिवाइड होता है। इस एनिमेशन में तुम पूरी तरीके से देख सकते हो, न्यूक्लियस डिवाइड हुआ, फिर धीरे धीरे साइटोप्लाज्म डिवाइड हुआ और दो अमीबा बन गया। क्योंकि दो बना है इसके लिए इसको हम बाइनरी फिजन बोलते हैं। बाई मतलब दो, तो यहाँ पे बाइनरी मतलब दो बोला जा रहा है, फिजन मतलब टूटना, ठीक है, तो दो टुकड़ों में टूटना। सिंपल क्यों? क्योंकि कोई भी शेप नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं और अगला वाला देखते हैं, एग्जाम्पल है पैरामीशियम का। और यहाँ पे जो बाइनरी फिजन हम पढ़ेंगे वो ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन है, ट्रांसवर्स, ठीक है, ट्रांसवर्स। ट्रांसवर्स क्यों? क्योंकि ये जो चप्पल की तरह दिख रहा है तुम्हें, इसको पैरामीशियम बोलते हैं, ठीक है। और ये ऐसे ट्रांसवर्स प्लेन में डिवाइड होता है। मैं देखो यहाँ पे बना के बताने की कोशिश कर रहा हूँ, देखो यहाँ पे न्यूक्लियस धीरे धीरे डिवाइड होगा, ठीक है, और इस तरीके से ये टूटेगा, देख रहे हो यहाँ पे न्यूक्लियस डिवाइड हो गया फाइनली और दो पैरामीशियम बन गया हमारे पास। तो ये जो हुआ है वो ट्रांसवर्स प्लेन में हुआ, बाकी सब से खेल सेम है कि न्यूक्लियस डिवाइड होने लगता है ट्रांसवर्स प्लेन में, उसके बाद धीरे धीरे दो न्यूक्लियस बन जाते हैं अंदर में, डीएनए डुप्लीकेट हो गया, दो न्यूक्लियस बन गया और फाइनली साइटोप्लाज्मिक डिवीजन शुरू होगा जिससे दो अमीबा बन जाएगा। अब यहाँ पे मैं तुम्हें आगे चल के एक इंपॉर्टेंट स्टेप भी बताऊंगा। तो यहाँ पे पैरामीशियम वाला एनिमेशन भी चाहिए तो तुम देख सकते हो, देखो किस तरीके से पैरामीशियम डिवाइड हो रहा है। अगर ध्यान से देखोगे तो एनिमेशन में क्लियरिटी आ जाएगी तुम, ठीक है, और दो पैरामीशियम बन गए। Can you people see this? तो फिर से एक बार देखते हैं एनिमेशन को एक एक स्टेप करके। तो देखो जो पहला स्टेप है, आप एक पैरामीशियम का सेल है वो धीरे धीरे डिवाइड हो रहा है, उसके अंदर न्यूक्लियस भी डिवाइड हो रहा है, देखो येलो वाला division of macro nucleus, nucleus में डिवीजन आ रहा है, ठीक है। उसके बाद देखो दो टुकड़े हो गए उसके और फाइनली दो सेपरेशन ऑफ द सेल्स, दो डॉटर सेल्स बन चुके हैं। डॉटर क्यों बोलता है तुम्हें बताना है।
अब आगे बढ़ते हैं बच्चों, एक और एग्जांपल है बाइनरी फिजन का in which is longitudinal binary fission, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है। और यहाँ पे हमने जो एग्जांपल लिया हुआ है युगलिना का है। अब युगलिना जो है वो इस तरीके से डिवाइड होता है, तो देखो ये जो न्यूक्लियस है ये डिवाइड हो रहा है, ठीक है, दो न्यूक्लियस बन चुका है फाइनली, और यहाँ पे बीच में से साइटोप्लाज्मिक डिवीजन शुरू हुआ है ऐसे खड़े में सीधे में, और दो साइटोप्लाज्म बन चुका है फाइनली, दो डॉटर सेल बन गया ऑफ युगलिना। तो इसको हम लॉन्जिट्यूडनल बाइनरी फिजन बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे लॉन्जिट्यूडनल प्लेन में होता है, वहाँ ट्रांसवर्स में था, वहाँ पे इरेगुलर था एक। अब एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरा तुम लोगों से, ठीक है, तो बाइनरी फिजन और कहाँ कहाँ होता है ये बताने से पहले मैं एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ तुमसे। मान लो बच्चों कि ये एक अमीबा था, ठीक है, इस अमीबा के अंदर ये न्यूक्लियस था, ये न्यूक्लियस ऐसे डिवाइड हुआ और धीरे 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 साइटोप्लाज्मिक डिवीजन हुआ, दो न्यूक्लियस बन चुका है। अब फिर फाइनली क्या हो गया, दो अमीबा बन गया, एम आई राइट? तो टोटल अमीबा यहाँ पे कितने बनेंगे, ये रह जाएगा और ये दूसरा और तीसरा क्वेश्चन तुम्हें आंसर देना है, ठीक है, इसी वीडियो में कहीं तो मैं बता दूंगा, मगर अभी तुम्हें पॉज करके कमेंट करना है। या फिर बच्चों क्योंकि यही अमीबा, यही अमीबा हमारा, ये मैं बना देता हूं यहाँ पे, यही अमीबा हमारा जो है वो दो टुकड़ों में डिवाइड हुआ, तो हमारे पास खाली एक और दो अमीबा होगा और जो ये पेरेंट था इसका एग्जिस्टेंस खत्म हो जाएगा। ऐसे क्वेश्चन सीबीएसई लेवल पे पूछा जाता है, तो आपको इसका आंसर देना है, उसे महाराष्ट्र बोर्ड में भी पूछ सकते हैं, ठीक है। तो सवाल समझ में आ गया होगा, नहीं समझ में आया तो प्लीज रिपीट कर लेना और तुम्हें इसका जवाब देना है। बाइनरी फिजन अमीबा में होता है, पैरामीशियम में होता है, कुछ बैक्टीरियाज के अंदर होता है, प्रोटोजोआस के अंदर हो सकता है, युगिलिना में हो सकता है, लेस्मानिया जैसे काला जर होता है उसके अंदर हो सकता है। और अब एक क्वेश्चन है तुम्हारे लिए, which of the following binary fission occurs, in which of the following binary fission occur, amoeba, paramecium, euglena या ऑल ऑफ द. तुम्हें नीचे कमेंट में इसका आंसर बताना है। अगले टॉपिक पे चलते हैं हमारे multiple fission. अभी देखो होता क्या है बच्चों, मान लो अचानक से सूखा पड़ गया, हमारा एक अमीबा था उसके आसपास पूरा सूखा पड़ गया, एडवर्स कंडीशन आ गया, जिसे सूखा पड़ जाना, पानी खाना कुछ नहीं है। तो ये जो अमीबा है, जूम करके दिखाता हूँ थोड़ा सा, ठीक है, ये जो हमारा अमीबा है इसमें जो ये वाला पार्ट है इसको सीडोपोडिया बोलते हैं। सीडो मतलब क्या होता है, फॉल्स, पोडिया मतलब जिससे मूवमेंट कर सकता है, तो फॉल्स लेग, ठीक है, इससे अमीबा ऐसे ऐसे करके मूवमेंट करता है, फॉल्स लेग है, सीडो मतलब फॉल्स लेग, ठीक है। तो ये जो सीडोपोडिया अमीबा का एडवर्स कंडीशन में अमीबा क्या करता है, उस सीडोपोडिया को इकट्ठा कर लेता है, ठीक है। तो मान लो ड्यूरिंग एडवर्स कंडीशन एग्जाम में क्या लिखोगे वो भी बता रहा हूं, तो एक सेकेंड, हमारा हाईलाइटर ये रहा। तो during adverse condition amoeba stops formation of pseudopodia and thereby the movement. Amoeba pseudopodia का मूवमेंट रोक लेता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये अमीबा है हमारा, ये सीडोपोडिया का मूवमेंट रोक लेगा एंड इट बिकम्स राउंडेड, वो धीरे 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 गोल होने लगेगा and forms a protective covering around the plasma membrane. तो मान लो ये पूरा इसका प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, इसके बाजू में ना एक प्रोटेक्टिव कवरिंग बना देगा, सीडोपोडिया का मूवमेंट रोकेगा और एक प्रोटेक्टिव कवरिंग, ऐसे गोल हो जाएगा और एक प्रोटेक्टिव कवरिंग बना लेगा बाहर से, और उस प्रोटेक्टिव कवरिंग को हम सिस्ट बोलते हैं। तो तुम इमेजिन करो ये जो रेड कलर से मैंने थोड़ा सा थोड़ा दिखाया ना, दिख रहा होगा आप लोगों को, राइट। ये जो मैंने रेड रेड कलर से देखा है तो ये एक सिस्ट है जो कि एक प्रोटेक्टिव कवरिंग है, ऐसा आप इमेजिन करके चलो। और यहाँ पे एक न्यूक्लियस है, बाकी साइटोप्लाज्म है, ठीक है। अब देखो तीसरा पॉइंट जो आपको एग्जाम में लिखना है और याद भी करना है वो है many nuclei will be formed by repeated nuclear division in the cyst. ये जो सिस्ट है हमारे पास, इसके अंदर जो ये हमारा एक न्यूक्लियस था वो डिवाइड होकर ऐसे बहुत सारे न्यूक्लियस बना लेगा। It is followed by cytoplasmic division and thus many amoebule are formed. तो यहाँ पे अंदर में ही फिर क्या होगा, साइटोप्लाज्म का भी डिवीजन होगा, दो बहुत सारे छोटे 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 अमीब्यूले, अमीब्यूले या फिर अमीब्यूल इज फॉर्म, बहुत सारे अमीब्यूल बन जाएंगे या फिर अमीब्यूले भी बोल सकते हो आप इसको, ठीक है। तो यहाँ पे मल्टीपल अमीबा बन गया ना। अब क्या होता है, ये इसी में धीरे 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 ग्रो होता है। They remain in the cyst till the adverse condition. जब तक एडवर्स कंडीशन है, बाहर सूखा पड़ा हुआ है, तब तक वो सिस्ट के अंदर ही रहेगा। लेकिन जैसे ही, अ, फेवरेबल कंडीशन आ गया, cyst breaks on arrival of favourable condition and many amoebule are released. Cyst, uh, uh, favourable condition मतलब मान लो आसपास का मूवमेंट सब सही हो गया, खाना पानी सब है, अब सूखा नहीं पड़ा है, तो ये जो है ना ये टूट जाएगा, ये जो सिस्ट है ये टूटेगा और सारे एमोब्यूल रिलीज हो जाएंगे, ठीक है, एमोब्यूले रिलीज हो जाएंगे सारे के सारे। ओके, तो इसको हम कहते हैं multiple fission. ये कब होता है, एडवर्स कंडीशन में। अब देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अमीबा को ज्यादातर बाइनरी फिजन करना चाहिए या फिर multiple fission करना चाहिए, दोनों में से कौन सा बेटर है? और इसके लिए तुम्हें अपना ओपिनियन भी देना है कि तुम्हें क्यों लगता है कि multiple fission बेटर है या फिर बाइनरी फिजन बेटर है। नीचे कमेंट में जवाब दोगे। जो भी क्वेश्चन मैं तुमसे पूछ रहा हूँ ये सब मेरे एक्सपीरियंस पे बेस्ट है कि कौन से क्वेश्चन कौन से एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए मैं तुम्हें पढ़ाते पढ़ाते पूछ रहा हूँ। तो प्लीज इनका आंसर देने की कोशिश करना या फिर इनको गूगल पे सर्च करो, वहां से पढ़ो और फिर नीचे कमेंट में पेस्ट कर दो, चलेगा, लेकिन पढ़ो एक बार एटलीस्ट। अच्छा, दूसरी बात कि हमारे पुराने भी वीडियोस हैं इन चैप्टर्स पे, लेकिन आप क्या करो, इन नए वीडियोस से पढ़ो और अपने फ्रेंड्स तक भी ये नए वीडियोस शेयर करो। अभी भी पुराने वाले वीडियोस पे इससे ज्यादा व्यूज आते हैं, लेकिन आप क्या करो, प्लीज नए वीडियो से पढ़ो क्योंकि उसमें अपडेटेड है सारी चीजें और ज्यादा एक्यूरेट है, ज्यादा इंफॉर्मेशन। अच्छा, ये हमारा Telegram का चैनल है, नीचे दिख रहा होगा Shubham Jha class 10, प्लीज इसको ज्वाइन कर लेना। आगे बढ़ते हैं, question number 4, in dash condition amoeba undergoes multiple fission. तुम्हें नीचे कमेंट में इसका जवाब देना है। फोर्थ क्वेश्चन है ये। अब अगला टॉपिक, अगला टॉपिक है हमारा बडिंग। बडिंग किसमें बात कर रहे हैं अभी हम? यूनिसेलुलर में बात कर रहे हैं बडिंग की। तो देखो, asexual reproduction occurs by budding in yeast. Asexual reproduction किसमें होता है? बडिंग से yeast में होता है, जो कि एक यूनिसेलुलर फंगस है। तो मान लो ये एडिबल फंगस होता है, इसको खाया जाता है, ठीक है। अगर मैं इसको जूम करके माइक्रोस्कोप में देखता हूं तो मुझे कुछ ऐसा स्ट्रक्चर दिखेगा, और इसको भी एक बार जूम करके देखते हैं कि क्या है। तो तुम्हें दिख रहा होगा कि ऐसा गोल सा उसके ऊपर कुछ तो निकला है, ऐसा गोल सा उसके ऊपर कुछ तो निकला हुआ है। तो काम करते हैं, इसका एक ड्राइंग बनाते हैं सेपरेट, ठीक है, और ये भी देखते हैं कि बडिंग होता कैसे है। तो स्टेप नंबर 1 बच्चों, yeast cell will produce two daughter nuclei by mitotic division. Mitotic मतलब माइटोसिस, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मान लो कि ये एक yeast सेल है, इसके अंदर ये न्यूक्लियस है। ये क्या करेगा, यहाँ पे माइटोटिक डिवीजन होगा, दो न्यूक्लियस बन जाएगा अंदर। जैसे बाइनरी फिजन में क्या था, स्टार्टिंग में दो न्यूक्लियस बना था, वैसे ये न्यूक्लियस डिवाइड हुआ, न्यूक्लियर डिवीजन हुआ, ठीक है, माइटोसिस से।
उसके बाद इस वाले फिगर को यहाँ पे कॉपी मारेंगे अभी और उसके आगे का स्टेप देखेंगे। दूसरा पॉइंट क्या लिखना है तुम्हें एग्जाम में, a small bulge will form at the surface of the parent cell. तो मान लो ये जो पेरेंट सेल है, ये वाला, इस फिगर को मैंने यहाँ पे लिया, उस पर एक छोटा सा ऐसा बल्ज बनेगा। इसी बल्ज को हम क्या बुलाते हैं बच्चों, बड बुलाते हैं। We call this bulge as bud. इस बल्ज को हम लोग एक बड बुलाते हैं। अगला देखो तीसरा पॉइंट क्या लिखना है, once the two daughter nuclei will enter, one of the two daughter nuclei will enter the bud. तो यहाँ पे दो डॉटर न्यूक्लियाई थे, एक बड बना था, उनमें से एक यहाँ पे चला जाए, तो कैन you see एक वाला यहाँ पे आ गया न्यूक्लियस। चौथा पॉइंट, आफ्टर सफिशिएंट ग्रोथ, मान लो कि ये बल्ज जो है, ये जो बड है, इसका सफिशिएंट ग्रोथ हो गया, ठीक है, bud separates from the parent cell, ये जो बड है ये पेरेंट सेल को छोड़ देगा and start to live independently. तो यहाँ पे देखो ये सफिशिएंट ग्रोथ हासिल किया इसने और बाद में ये बाहर निकल गया और अपना अकेला लाइफ जिएगा। इस तरीके से हमें दो डॉटर अमीबा मिल चुके हैं, मतलब यहाँ पे दो सेल बन चुका है, ठीक है। तो ये पहले वाला था पेरेंट और ये डॉटर, गॉट इट। तो हम बोलेंगे डॉटर ईस्ट सेल हमें मिल चुका है। इसको डॉटर क्यों बोलते हैं कमेंट में लिखना मत बोलना। Fifth question, examples of budding in unicellular organism yeast is, ठीक है, example of budding in unicellular organism is dash, yeast, amoeba, hydra, spirogyra. तुम्हें नीचे कमेंट करके इसका जवाब बताना है। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। मल्टी सेलुलर में Asexual reproduction देखना कैसे कैसे हो सकता है। It can be with fragmentation, it can be with budding, यहाँ पे स्पोर फॉर्मेशन हो सकता है, यहाँ पे वेजिटेटिव प्रोपोगेशन हो सकता है, या फिर यहाँ पे रीजनरेशन हो सकता है। ये सारे टाइप्स हमें डिटेल में पढ़ना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं फ्रेगमेंटेशन के बारे में। यहाँ पे तुम्हें एक ऑर्गेनिज्म दिख रहा है, तुमने क्लास नाइन्थ में एक चैप्टर पढ़ा होगा classification of element, classification of plant, sorry classification of plants, उसके अंदर तुमने पढ़ा होगा एक थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, ठीक है। तो उसमें थैलोफाइटा एक डिवीजन तुमने पढ़ा था, तो उसी डिवीजन के अंदर तुमने एल्गे के बारे में पढ़ा होगा, वही एल्गे है ये, ठीक है। और इसका नाम है स्पायरोगैरा। स्पायरोगैरा, स्पायरोगैरा थैलोफाइटा से एक एल्गे है और यहाँ पे ऑर्गेनिज्म तुम्हें दिखाई दे रहा है। अगर मैं इसको जूम करके माइक्रोस्कोप में देखूंगा तो मुझे कुछ ऐसा दिखाई देगा। आप समझते हैं कि फ्रेगमेंटेशन मतलब क्या होता है स्पायरोगैरा के अंदर। तो मान लो कि ये बच्चों एक स्पायरोगैरा है, ठीक है। ये स्पायरोगैरा जब आसपास न्यूट्रिएंट्स होता है, जब फूड होता है, ठीक है, प्लेंटी ऑफ वाटर होगा, तो ये क्या होगा, ये ग्रो करेगा। तो देखो, whenever plenty of water and nutrients are available, Spirogyra fil-, uh, filaments grow faster. ये जो स्पायरोगैरा का फिलामेंट्स है, रस की तरह जो था ये, वो क्या होगा, ग्रो करने लगा बहुत तेज। अब उसके बाद क्या होता है, and breaks up into many fragments and each fragment starts to live independently as a new Spirogyra fibre. अब मान लो ये इस तरीके से ग्रो हो चुका है, विद टाइम क्या होगा, ड्यू टू वाटर करंट्स या फिर कोई बर्ड आ गया, कोई इंसेक्ट के कारण ये ऐसे टूट जाएगा। तो अब ये एक स्पायरोगैरा, ये दूसरा स्पायरोगैरा, और इस तरीके से अब दूसरा ग्रो होगा, फिर वो टूटेगा, फिर ग्रो होगा, और ऐसे मल्टीपल फिलामेंट्स में ये टूटता रहेगा। तो ये जो फ्रैगमेंट्स में टूट रहा है, ये फिलामेंट जो है ये छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट रहा है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, फ्रैगमेंट्स में टूटना, और इसी प्रोसेस को हम फ्रैगमेंटेशन बोलते हैं। दो पॉइंट का आंसर है।
अच्छे से लिख देना, एग्जाम्पल भी लिख देना और तुम एक्सप्लेन भी कर सकते हो चाहिए होगा तो। चलिए डायग्राम भी बना देना, हो गया, दो से तीन मार्क नंबर मिल जाएंगे। अगला वाला देखते हैं। यहाँ पे जो हमने फ्रेगमेंटेशन पढ़ा है वो इस एनिमल के अंदर भी होता है, बताता हूं मैं। यहां पे जो मैं आपको दिखा रहा हूं है साइकॉन स्पॉन्जेस। इसके बारे में हम एनिमल क्लासिफिकेशन में पढ़ेंगे टेंथ स्टैंडर्ड में। ये सेडेंट्री होता है नेचर में, सेडेंट्री होता है नेचर में मतलब ये एक ही जगह पे टिका रहता है। अब ये क्या करेगा, अपने छोटे छोटे से टुकड़े तोड़ लेगा। इसके छोटे छोटे से टुकड़े जब टूट जाएंगे किसी भी कारण से मान लेते हैं, तो हर एक टुकड़ा क्या होगा, कहीं पे जाके रुकेगा और वो एक इंडिविजुअल, इंडिविजुअल स्पॉन्ज मतलब साइकॉन की तरह ग्रो कर सकता है। तो ये भी क्या दिखाता है, फ्रेगमेंटेशन दिखाता है। तो तुम अपने एग्जाम्पल में ये भी लिख सकते हो कि भैया, अ, साइकॉन भी जो है वो भी क्या दिखाता है, फ्रेगमेंटेशन दिखाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है, whenever dash are available spirogyra filaments grow faster. तो मैं इनमें से जो भी सही आंसर है नीचे कमेंट में बताना है। अगला वाला क्वेश्चन है, sponges reproduce by binary fission, multiple fission, fragmentation, budding. नीचे कमेंट में इसका आंसर बताना है। बच्चों रीजनरेशन पढ़ते हैं आप। देखो बड़ा ही कमाल का टॉपिक है ये। मान लो कि एक छिपकली था जिसका किसी कारण बस ये पूंछ टूट गया, तो lizard breaks up, uh, lizard breaks up the and discard some part of the tail in emergency. ये कहीं फंस गया था तो ये टूट गया, खींचने के कारण इसने तोड़ लिया। और अब ये जो छिपकली है ये पूंछ के बिना वाली छिपकली है, तो ये पूंछ कटी छिपकली जीवन भर तो ऐसे जी नहीं सकता, तो कुछ ना कुछ करके इसका पूंछ आना चाहिए या फिर यहाँ से छिपकली आनी चाहिए। समझते हैं दोनों में से क्या होगा। तो ये छिपकली थी जिसका पूंछ कट गया था, तो क्या होगा, धीरे धीरे ना ये पूंछ ग्रो होने लगेगा। देख रहे हो, ये पूंछ जो कट गया था वो धीरे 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 ग्रो हो जाएगा। तो discarded part is regenerated after a period of time. यहां पे जो कट गया था पूंछ वो कुछ दिनों बाद आ गया, लेकिन क्या पूरी की पूरी छिपकली आई कटे हुए पूंछ से? जो पूंछ कट गया था उसमें से छिपकली निकला क्या? नहीं, छिपकली में से पूंछ निकला। मतलब यहां पे जो सेल्स है वो रीजनरेशन दिखा रहा है, तो हम बोलेंगे लिमिटेड रीजनरेशन है। लिमिटेड रीजनरेशन मतलब कि यार कुछ ही पार्ट में होगा, पूरा बॉडी में नहीं होने वाला। लेकिन बच्चों एक और एग्जाम्पल है प्लानेरिया का। ये जो प्लानेरिया एक ककड़ी की तरह जो तुम्हें ऑर्गेनिज्म दिख रहा है, इस ऑर्गेनिज्म के मैंने तीन टुकड़े कर दिए। तो टुकड़ा नंबर एक, टुकड़ा नंबर दो और टुकड़ा नंबर तीन, तीनों को मैंने अलग कर दिया। अब क्या होगा बच्चों, ध्यान से सुनना मेरी बात, ठीक है। ये वाला एक इंडिविजुअल प्लानेरिया बन जाएगा, पूरा का पूरा प्लानेरिया। ये वाला एक इंडिविजुअल प्लानेरिया बन जाएगा, ठीक है। ये वाला भी बच्चों एक इंडिविजुअल प्लानेरिया बन जाएगा। मतलब हर एक टुकड़े से एक प्लानेरिया बन रहा है। तो इसको हम बोलेंगे ये ट्रू रीजनरेशन है या फिर फुल रीजनरेशन है। अब बच्चों एक सवाल पूछा जाता है, पहले ये क्वेश्चन सुन लो, लिजार्ड शोज डैश रीजनरेशन, तुम्हें नीचे कमेंट में इसका आंसर बताना। अब हमने फ्रेगमेंटेशन पढ़ा और रीजनरेशन पढ़ा, मैंने दोनों को एक साथ मतलब एक के बाद एक क्यों पढ़ा है तुम्हें, इसके पीछे का एक कारण है। एग्जाम में हो सकता है कि तुमसे एक सवाल पूछा जाए कि फ्रेगमेंटेशन और रीजनरेशन में क्या अंतर है, what is the difference between fragmentation and regeneration, या फिर क्या सिमिलैरिटी है, तो तुम क्या बोलोगे। या फिर ऐसा पूछ सकते हैं कि फ्रेगमेंटेशन रीजनरेशन से कैसे अलग है, क्योंकि दोनों में ही क्या हो रहा है, एक पार्ट टूट रहा है और उस पार्ट से नया ऑर्गेनिज्म बन रहा है, तो दोनों तो एक ही है, तो हम अलग क्यों पढ़ते हैं। जरा एक बात समझो इस वहां पे, हमने जो यहाँ पे बात किया, क्या एक ऑर्गेनिज्म इंतजार करेगा कि कोई आकर के मुझे काटे? ठीक है, जैसे कि हमने प्लानेरिया में एग्जांपल लिया था तो हमने इसको काटा था और उसके बाद मैं रिप्रोड्यूस करूंगा, या फिर क्या छिपकली इंतजार करती है कि मेरा पूंछ टूट जाए? नहीं, ये एक्सीडेंटली होता है। समझ रहे हो ये क्या हो रहा है? एक्सीडेंटली हो रहा है। It's not a type of reproduction. Reproduction में हमने क्या पढ़ा था? An organism produces another organism like itself. एक न्यू ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस करता है। क्या करता है? एक नया ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस करता है उसके जैसा। लेकिन क्या यहां पे एक नया ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस हो रहा है? नहीं, यहां पे तो ग्रोथ हो रहा है उसी पार्ट का। ये कट गया था वो पार्ट ग्रो हो गया, ये कट गया था वो पार्ट ग्रो हो गया। यहां पे एक नया ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस नहीं हो रहा है। इस बात को याद रखना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब क्वेश्चन तो तुम्हें मैंने पूछ ही लिया है, तो अब अगला वाला टॉपिक पे चलते हैं जिसका नाम है बडिंग। अब देखो यार, यहाँ पे जो बडिंग है ये हाइड्रा में होता है, क्योंकि आप मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में पढ़ रहे हो, तो ये जो तुम्हें गजब सा प्राणी दिख रहा है, इस प्राणी का नाम है हाइड्रा, ठीक है। और इसके ऊपर जो ये तुम्हें दिख रहा है इसको हम लोग टेंटिकल्स बोलते हैं, और ऐसे छोटे छोटे होते हैं तो फिलामेंट्स भी बोला जाता है, लेकिन इस चीज को हम टेंटिकल्स बोलेंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो यार, by repetitive, uh, repetitive division of regenerative cells in the body wall and outgrowth is formed, uh, called as bud. मैं समझाता हूं। यहां पे जो बच्चों ये हमारा हाइड्रा है, पहले जूम करके देखते हैं, ठीक है। ये जो हमारा हाइड्रा है, इसका जो ये बॉडी पे जो बॉडी वॉल होगा, ठीक है, ये जो बॉडी वॉल होगा इस पे रीजनरेटिव सेल्स होता है। बॉडी वॉल पे क्या होता है? रीजनरेटिव सेल्स होता है। और इसके रिपीटेटिव डिवीजन से ये क्या करेगा, एक छोटा सा आउटग्रोथ बनाएगा। यहाँ पे लेट से कि ऐसे एक आउटग्रोथ बना लिया। इस आउटग्रोथ को हम क्या बोलते हैं? इस आउटग्रोथ को ये हम बर्ड बुलाते हैं। बर्ड किसको बोलते हैं ये समझ में आया? अब आगे बढ़ता है। अब इस बर्ड में से ना एक नया सा हाइड्रा जनरेट होता है, लेकिन वो कैसे होता है ये हमें समझना है। Bud grows progressively and finally forms a small hydra. ये जो बर्ड है धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते एक छोटा सा हाइड्रा बना लेगा। अब ये जो हाइड्रा है, यहाँ पे जो मैं तुम्हें एक फोटो दिखा रहा हूँ, यहाँ पे समझो कि ये जो है ना ये डाइजेस्टिव कैविटी है, मतलब एक ऐसा कैविटी, कैविटी मतलब होल होता है जहां पे डाइजेशन हो रहा है, ठीक है। तो ये जो बेबी हाइड्रा है, इस बेबी हाइड्रा को न्यूट्रिशन कहां से मिल रहा है? तो इसी ये मदर हाइड्रा जो है, पेरेंट हाइड्रा जो है, इस पेरेंट हाइड्रा से इस डॉटर हाइड्रा को या बेबी हाइड्रा को क्या मिल रहा है? न्यूट्रिशन मिल रहा है। तो parent hydra supply nutrients to the budding hydra. अब सफिशिएंट ग्रोथ होने के बाद जब ये मैच्योर्ड हो जाएगा, ये बेबी हाइड्रा मैच्योर्ड हो जाएंगे, तो ये क्या हो जाएगा, पेरेंट हाइड्रा से सेपरेट हो जाएगा और अपनी इंडिविजुअल लाइफ जिएगा। कब? मैच्योर्ड हो जाने पे, सफिशिएंट ग्रोथ हो जाने के बाद। तो this was all about budding. Question है, parent hydra supply nutrients to the budding hydra, true है या फॉल्स है, तो मैं नीचे कमेंट में बताना। नाइन्थ क्वेश्चन है ये। अब हमारा जो टॉपिक है उस टॉपिक का नाम है वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। बच्चों यहाँ पे तुम्हें एक पेड़ दिख रहा होगा, पेड़ में पत्ते होते हैं, जड़ होता है, बहुत सारी चीजें होता है। समझते हैं वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में वेजिटेटिव ऑर्गन्स चाहिए। वेजिटेटिव ऑर्गन्स है चार, लीव्स, स्टीम, रूट्स, बड। भैया बताना क्या चाहते हो अच्छे से बताओ। सुनो, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन मतलब क्या होता है? Reproduction in plants, plants के अंदर ही होगा ये, एनिमल्स में नहीं होगा। It will occur only in plants. Reproduction in plants with the help of vegetative parts like root, stem, leaf, bud, it's called as vegetative propagation. Reproduction अगर प्लांट में हो रहा है इन वेजिटेटिव पार्ट्स की मदद से, तो इसको हम क्या बोलते हैं? Vegetative propagation. यहीं पे मैं कुछ एग्जांपल्स बताने से पहले तुम्हें एक चीज बताना चाहता हूं कि कभी-कभी क्या होता है, ग्राफ्टिंग नाम का एक प्रोसेस है, लेयरिंग नाम का एक प्रोसेस है, जिसके बारे में तुम्हें थोड़ी सी रिसर्च करनी है और पढ़ना है और नीचे कमेंट में भी बताना है कि हाँ भैया आपने जो बोला था वो मैंने किया। ग्राफ्टिंग एंड लेयरिंग मैंने समझा है। ग्राफ्टिंग मतलब थोड़ा सा बता देता हूँ क्या होता है कि लेयरिंग तुम्हें ढूंढना है, ठीक है। एक पेड़ है मेरे पास, ठीक है, मान लो ये एक पेड़ है और एक दूसरा पेड़ है। इस पेड़ को मैं काटूंगा और इस पे एक और पेड़ का डाल लगाऊंगा, उसको बांध दूंगा, ठीक है, और दोनों पेड़ एक साथ ग्रो होंगे। इसको हम ग्राफ्टिंग कहते हैं। इसके बारे में और तुम्हें लेयरिंग के बारे में थोड़ी सी रिसर्च करनी है, पढ़ लेनी है, थोड़ा एडवांस पढ़ेंगे आप। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे बच्चों तुम्हें एग्जांपल के लिए मैंने एक पोटैटो ले लिया वेजिटेटिव प्रोपोगेशन समझाने के लिए। इस वेजिटेटिव, इसमें क्या होगा, पोटैटो के अंदर एक छोटा सा बर्ड आएगा, ये छोटा सा बर्ड आएगा और ये जो बर्ड है बच्चों ये क्या होगा, धीरे धीरे ग्रो करेगा और यहाँ पे क्या होगा, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन होगा। इस बर्ड में को अगर मैं काट करके जमीन में लगा दूंगा तो एक नया पोटैटो बन जाएगा। Eye of the potato are use for vegetative propagation. अब तुम्हें एक चीज बताना मुझे कि पोटैटो जो है वो एक स्टीम है, रूट है, लीफ है, क्या है? वीडियो को पॉज करो और कमेंट में लिखो, मैं देखता हूं कमेंट में तो मैं होल्ड दूंगा कमेंट में। ओके, तो तुमने अब तक लिख दिया होगा, चेक करो क्या तुमने इसको स्टीम लिखा है। सेवेंथ स्टैंडर्ड में आप एक चैप्टर पढ़ते हो जिसमें आप बहुत सारे एडेप्टेशन के बारे में पढ़ते हो, तो पोटैटो क्या है, स्टीम ट्यूबर है, स्टीम है, मॉडिफाइड स्टीम है, इसके अंदर फूड स्टोर्ड होता है, ठीक है। और इसी की मदद से क्या हो रहा है, यहाँ पे जो ये आई आ रहा है छोटे छोटे, इसके मदद से क्या हो रहा है, रिप्रोडक्शन हो रहा है, तो इट्स अ वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। अब देखो बच्चों यहाँ पे जो तुम्हें स्क्रीन पे एक एग्जांपल दिख रहा है ये है ब्रायोफाइलम, ठीक है। ब्रायोफिलम के अगर तुम इस पार्ट पे देखोगे, जैसे ये वाला पार्ट है, इसको अगर मैं जूम करके दिखाऊं तो ये छोटे छोटे से बर्ड्स है। इस बर्ड को अगर मान लो कि एक पत्ता लिया मैंने, उसको साफ करके जमीन के अंदर डाल दिया और मैंने थोड़ा थोड़ा पानी वानी में डालता रहा, तो इसमें से एक नया पेड़ निकलेगा हर एक बर्ड में से। तो reproduction is perform with the help of leaf of birds present on the leaf margin. तो यहाँ पे जो बर्ड है, हेल्प ऑफ बर्ड्स, ये जो बर्ड्स है यहाँ पे जो लीफ मार्जिन पे, उसकी मदद से रिप्रोडक्शन होगा। तो this is also an example of vegetative propagation. और भी एग्जांपल हम देख सकते हैं, जैसे रूट, रेडिश, कैरोट, ये क्या होता है, कैरेट, ये क्या होता है, रूट होता है। Sugar cane, it is a type of stem. Sugar cane एक प्रकार का ग्रास होता है, याद रखना, तो ये स्टीम है। और जो ग्रास है, जो जमीन पे जो घास उगता है, उसमें भी स्टीम की मदद से होता है। तो बोलोगे भैया ये क्या है फिर, अरे ये तो पत्ते हैं ना, नीचे स्टीम होगा फिर, समझ रहे हो, तो स्टीम की मदद से होता है, ये बात याद रखना। स्टूडेंट कुछ question, reproduction plant with the help of vegetative parts like, तो मैं नीचे कमेंट में इसका आंसर बताना है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, लेकिन अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई मैं ना चैनल को सब्सक्राइब कर लो और हमारे इस प्यारे से Telegram चैनल को ज्वाइन कर लो, Shubham Jha class 10, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, eleventh question, in bryophyllum reproduction is perform with the help of birds present on dash, तो मैं नीचे कमेंट में इसका आंसर बताना है। अगला हमारा जो टॉपिक है वो है स्पोर फॉर्मेशन और मल्टी सेलुलर में आखिरी टॉपिक है।
स्पोर फॉर्मेशन तुम्हें यहाँ पे ब्रेड दिख रहा होगा, इस ब्रेड पे तुम्हें दिख रहा होगा कि कुछ फंगस उग गया है। इसको अगर मैं जूम करके देखूंगा तो कुछ ऐसा होगा। इनफैक्ट लकड़ी वगैरह पे भी ये उग जाता है, खाना कुछ रोटी वोटी छोड़ दिया तो उसके ऊपर, चावल के ऊपर ये फंगस ऐसा उड़ जा, उग जाता है। इस फंगस को हम लोग क्या बुलाते हैं? माउल्ड, ठीक है, माउल्ड या फिर इसका ब्रेड मोल्ड या फिर इसका साइंटिफिक नेम है म्यूकर, ठीक है, इसका नाम है। जूम अगर मैं माइक्रोस्कोप में देखेंगे तो कुछ इस तरीके का दिखेगा ये। अभी यहां पे तुम्हें ना तीन चीजों को याद रखना है, एग्जाम में नहीं पूछते हैं बट याद रखना है। यहां पे तुम्हें दिख रहा होगा कि ये जो हमारा म्यूकर है इसका बॉडी जो है फिलामेंटस बॉडी है, फिलामेंटस मतलब धागे जैसा बॉडी है। अभी यहां से अगर तुम यहां पे जाओगे, जिस जिसको मैंने हाईलाइट करके बताया तो मैं बस वही याद रखना है, ठीक है, मैं जूम करके बताता हूँ। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे एक फिलामेंट हमें ऐसे दिख रहा है, इसका नाम है स्पोरेंजियोफोर। जरा ध्यान से पढ़ना क्या है, sporangiophore, S P O R N sporan, G I O G O four P H O R E, sporangiophore. उसके ऊपर तुम्हें ये दिख रहा होगा एक गोल सा बलून जैसा पार्ट, इसको बोलते हैं स्पोरेंजियम। क्या बोलते हैं इसको? स्पोरेंजियम। अब ये जो स्पोरेंजियम है इसके अंदर छोटे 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 से क्या होता है? स्पोर्स होता है। क्या होता है? स्पोर्स। तो एक सवाल भी पूछा जाता है कि कौन से Asexual reproduction में एक ऑर्गेनिज्म के पास डेडिकेटेड पार्ट होता है रिप्रोड्यूस करने के लिए, तो उसका जवाब है स्पोर फॉर्मेशन, क्योंकि यहां पे स्पोर्स जो है उससे रिप्रोड्यूस करता है, ठीक है। चलो देखते हैं, मान लो बच्चों अब होगा क्या डिटेल में मैं तुम्हें लिख करके हर एक लाइन पढ़ के बताता हूं, ठीक है। देखो, once the spores are form, पीछे जो मैंने तुम्हें स्पोर्स बताए थे, जब वो स्पोर्स फॉर्म हो जाता है तो जो स्पोरेंजियम था, जो वो बलून जैसा स्ट्रक्चर था, वो ब्रस्ट करता है, फूट जाता है, और जो स्पोर्स होते हैं वो बाहर की तरफ रिलीज हो जाते हैं। स्पोर्स जर्मिनेट, अब स्पोर्स क्या होता है, मॉइस्ट प्लेस में या फिर वार्म प्लेस में जर्मिनेट करते हैं अगर उसको न्यूट्रिशन मिलता है तो, जैसे ब्रेड या फिर लकड़ी, इनमें से न्यूट्रिशन लेकर के वो क्या करते हैं, जो स्पोर्स जो आए हैं वो ग्रो करते हैं और फिर इस तरीके से एक नई फंगनल कॉलोनी बन जाती है पूरी की पूरी। तो I really hope कि तुम्हें स्पोर फॉर्मेशन भी समझ में आ गया होगा। बीच में जो भी मेरा एक्सपीरियंस है मैंने सीखा है तो मैं सब कुछ बता रहा हूँ। क्वेश्चन है, mucor has dash body, elastic, filamentous, stretchable, none. तो मैं इसका जवाब नीचे कमेंट में बताना है। एंड अगर यहां तक समझ में आ गया तो चैनल को सब्सक्राइब करना, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना। नीचे पूरा टाइम स्टैम्प दिया हुआ है, Telegram पे नोट्स मिल जाएगा। और अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। हम अपना नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं Sexual reproduction. देखो Sexual reproduction हमें पढ़ना है प्लांट्स के अंदर और हमें Sexual reproduction पढ़ना है एनिमल्स के अंदर, ठीक है। इन दोनों के अंदर हमें Sexual reproduction पढ़ना है। तो देखो सबसे पहले हम बात करते हैं कि Sexual reproduction में कौन से दो स्टेप्स होते हैं। तो पहला स्टेप है गैमेट फॉर्मेशन। अगर मैं एक मेल की बात करूं तो मेल का जो गैमेट होता है उसको हम लोग स्पर्म बुलाते हैं, ठीक है। अगर मैं एक फीमेल गैमेट की बात करूं तो उसको हम लोग ओवम बुलाते हैं, ठीक है, ओवम बुलाया जाता है या फिर एग सेल बुलाया जाता है। तो ये मेल एंड फीमेल गैमेट्स के बारे में हो गया, इसको प्लीज अपने नोट्स में ऐड कर लेना। अब ये दोनों ही हैप्लॉइड इन नेचर होते हैं और ये मियोसिस से बनता है। भैया जरा ये बताना कि ये हैप्लॉइड इन नेचर से आप क्या बोलना चाह रहे हो। तो बालक मान ले कि ये हमारा एक सेल है, हमारे एक सेल के अंदर तुम्हें पता है कि 46 क्रोमोसोम होता है टोटल, लेकिन मान लो कि कोई दूसरा एक सेल है, ठीक है, इसमें 46 क्रोमोसोम ना होकर के इसके अंदर खाली 23 क्रोमोसोम है, ठीक है, और तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको हम लोग हैप्लॉइड बोलेंगे, ठीक है। तो स्पर्म या फिर जो ओवम जो सेल होता है उसके अंदर 23 टोटल क्रोमोसोम होता है, 46 नहीं होता है, तो इसको हम लोग हैप्लॉइड बोलेंगे और इसको हम लोग डिप्लॉइड बोलेंगे, ठीक है, इसको हम लोग डिप्लॉइड बोलेंगे। तो देखो ये हो गया हमारा गैमेट फॉर्मेशन के बारे में कि गैमेट्स बनते हैं मेल और फीमेल के अंदर, मेल के अंदर स्पर्म बनता है, फीमेल के अंदर ओवम बनता है। दूसरा जो स्टेप है वो है फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन में क्या होता है कि ये जो मेल गैमेट है और ये जो फीमेल गैमेट है ये दोनों फ्यूज करते हैं, फ्यूज करके ये दोनों बनाते हैं जाइगोट। अब देखो यहां से 23 आया और यहां से 23 आया मेल और फीमेल से, टोटल यहां पे कितने होने चाहिए फिर 46 होने चाहिए, तो ये डिप्लॉइड हो जाएगा। जाइगोट जो सेल है वो डिप्लॉइड इन नेचर होता है। ये जो डाइगोट है ये आगे चल के डेवलप हो जाता है बच्चों एम्ब्रियो के अंदर, और फर्दर ये एम्ब्रियो डेवलप हो जाता है एक बेबी के अंदर, और इस तरीके से एक नया इंडिविजुअल फॉर्म होता है। तो दो स्टेप समझ में आ गया, गैमेट फॉर्मेशन और फर्टिलाइजेशन। अब ये क्वेश्चन है जिसका तुम आंसर दोगे, तो ये क्वेश्चन है name the reproductive organ in plants. Plants के अंदर कौन सा रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है जो उसको हेल्प करता है सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करने में? स्टीम है, फ्लावर है, रूट्स है, नन है। ये आपको नीचे कमेंट में आंसर बताना है क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। स्टूडेंट्स अभी यहाँ पे हमारा अप, अपना जो अगला टॉपिक टॉपिक है वो है Sexual Reproduction in Plants. अब देखो प्लांट्स के अंदर जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो होता है फ्लावर्स की मदद से। तो शायद जो तेरहवां क्वेश्चन था, जो थर्टीन वाला क्वेश्चन था, उसका आंसर भी फ्लावर्स है। और हम बोलेंगे flower is the structural unit of sexual reproduction in flower in plant. तो प्लांट के अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किसके मदद से होता है? फ्लावर्स की मदद से होता है। तो इस फ्लावर को थोड़ा सा डिटेल में पढ़ते हैं कि फ्लावर के बारे में अपने को ज्यादा से ज्यादा जानकारी हो। तो बच्चों यहाँ पे एक क्वेश्चन है, ठीक है, जिस क्वेश्चन से तुम्हें एक सवाल जो मैं आगे पढ़ाने वाला हूं वो भी क्लियर होगा। Name the plant which has unisexual flower. अभी जब हम फ्लावर के बारे में पढ़ने वाले हैं तो यहीं पे एक चीज समझ लेते हैं। एक होता है यूनिसेक्सुअल फ्लावर। यूनिसेक्सुअल का मतलब क्या है बच्चों? यहाँ पे यूनी इस वर्ड से हम बोलना चाह रहे हैं कि वन, ठीक है। तो ये वन क्या हो सकता है? आइदर ये जो फ्लावर होगा ये मेल फ्लावर होगा, आइदर ये फ्लावर जो होगा वो कौन सा फ्लावर होगा, ये एक फीमेल फ्लावर होगा। लेकिन ऐसे ही बच्चों एक और होता है बाइसेक्सुअल, ठीक है। तो भैया बाइसेक्सुअल से क्या बोलना चाह रहे हैं? बाइसेक्सुअल में क्या होता है कि दोनों सेक्सेस मेल और फीमेल दोनों साथ में होगा एक ही फ्लावर के अंदर। Got it? तो अभी तुमको थोड़ा सा अपना प्रीवियस नॉलेज जो भी तुमने सीखा था लोअर स्टैंडर्ड में उसका इस्तेमाल करना, मुझे बताना है कि इनमें से कौन सा फ्लावर है जो कि यूनिसेक्सुअल है, जिसके पास खाली एक ही सेक्स होता है, मेल फीमेल दोनों नहीं होगा, इधर मेल होगा या फिर फीमेल। स्टूडेंट्स अब देखो एक फ्लावर का स्ट्रक्चर समझते हैं। फ्लावर के अंदर हमें चार चीजें पढ़नी है। सबसे पहले है कैलिक्स। ये जो तुम्हें ग्रीन कलर का जो पार्ट दिख रहा है, दिख रहा है ग्रीन कलर का पार्ट, इस ग्रीन कलर के पार्ट को हम बुलाते हैं, छोटा छोटा सा दिख रहा है इधर वाला, ये वाली बात कर रहा हूं मैं, ठीक है, जो पत्ते जैसा दिख रहा है, इसको हम कैलिक्स बुलाते हैं। उसके ऊपर तुम्हें ये दिख रहा है ये कलरफुल वाला पार्ट, ये कलरफुल वाला जो पार्ट है, ये कलरफुल वाला पार्ट जिसको तुम पेटल्स बुलाते हो, ओवरऑल उसको कोरोला बुलाया जाता है। क्या बोला जाता है? कोरोना नहीं, इट इज कोरोला। फिर यहाँ पे जो तुम्हें एक ऐसा पार्ट दिख रहा है, ठीक है, ये वाला ऐसे, फिर यहाँ पे भी है सेम पार्ट, फिर यहाँ पे भी है, देखो पीछे, ठीक है, इसको हम लोग बुलाते हैं एंड्रोशियम, ये मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है। और फिर यहाँ पे जो अंदर वाला जो है, ठीक है, वो क्या होता है, एक फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है, इसको हम लोग गाइनोशियम बुलाते हैं। जरा ध्यान से देख लो फोटो। अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी खाली नाम याद रख लो, कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोशियम, गाइनोशियम, एक एक करके चारों को डिटेल में पढ़ने वाले हैं। ये वाला जो पार्ट है जिसपे फ्लावर को सपोर्ट करते हैं उसको पेडिसिल बुलाते हैं बच्चों, ठीक है, आगे मैं डिटेल में बताऊंगा, टेंशन मत लो, पेडिसिल बुलाते हैं। सबसे पहले कैलिक्स की बात करते हैं बच्चों। ये ग्रीन कलर के पार्ट को मैं कैलिक्स बुला रहा था, तो ऐसे तो बहुत छोटे छोटे से ग्रीन कलर के छोटे छोटे से पार्ट हो सकते हैं, एग्री करते हो? तो इंडिविजुअल जो मेंबर होगा इसका, ठीक है, इंडिविजुअल मेंबर को हम बुलाएंगे सेपल। कैलिक्स के इंडिविजुअल मेंबर को सेपल्स बुलाया जाता है, इसको अपने नोट में लिख लेना। ये जो सेपल होते हैं ना, ये फ्लावर को बर्ड कंडीशन में प्रोटेक्ट करते हैं। देखो ये जो है ना, जब ये फ्लावर छोटा सा बढ़ रहा होगा तो यही सेपल्स होता है, उसके अंदर होता है और उसको वो प्रोटेक्ट करता है। अब बच्चों क्योंकि ये ग्रीन कलर का है, बीइंग ग्रीन इन कलर, ये सब आपके नोट्स में आना चाहिए, ठीक है। ये क्या करता है, फोटोसिंथेसिस परफॉर्म करता है, मतलब फूड प्रोडक्शन में भी हेल्प करता है, ठीक है, फोटोसिंथेसिस परफॉर्म करता है। तो ये दो बातें हो गई सेपल्स के बारे में, जिसके ओवरऑल उसको कोरोला बुलाएंगे, इंडिविजुअल मेंबर्स को सेपल बुलाएंगे। अब बात करते हैं, कोरोला नहीं, सॉरी, कैलिक्स बुलाएंगे। अब बात करते हैं कोरोला के बारे में, ठीक है। तो कोरोला किस पार्ट, हम इस वाले पार्ट को कोरोला बुलाते हैं, लेकिन ऐसे छोटे छोटे बहुत सारे पार्ट होंगे, तो उस छोटे छोटे पार्ट्स को हम पेटल्स बुलाएंगे, पंखुड़ियां, ओवरऑल कोरोला, ठीक है। तो इंडिविजुअल मेंबर जो होता है कोरोला का, उसको हम लोग क्या बुलाते हैं, पेटल्स बुलाते हैं, सिंपल है। अब देखो ये क्या करता है, प्रोटेक्ट द फ्लावर, ये जो फ्लावर है उसको प्रोटेक्ट करता है और अट्रैक्ट करता है इंसेक्ट्स को पॉलिनेशन के लिए। तो ध्यान से समझना, सबसे पहले ये जो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है और जो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है उसको ये अपने अंदर प्रोटेक्ट करेगा। दूसरा, क्योंकि ये कलरफुल है, कैसा है बच्चों ये, ये है कलरफुल, तो being colourful it will attract insects, insects को अट्रैक्ट करेगा पॉलिनेशन के लिए। अच्छा, इसके पास खुशबू भी होती है, खुशबू भी क्यों होता है कि इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट कर सके। अब हम बात करते हैं एक इंपॉर्टेंट लाइन के बारे में जो आपके टेक्स्ट बुक में लिखा हुआ है। देखो कैलिक्स और कोरोला जो है वो आउटर एक्सेसरी वोल्स है, ठीक है, they protect the inner male and female reproductive whorls of the flower. मतलब यहां पे जो ये कैलिक्स और कोरोला हमने पढ़ा, ठीक है, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, ये कैलिक्स ये ग्रीन वाला, ठीक है, और ये कोरोला ये रेड वाला, ये क्या करता है, जो अंदर में जो मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है एंड्रोशियम एंड गाइनोशियम, उसको प्रोटेक्ट करने का काम करता है। चलिए ठीक है, अब एंड्रोशियम एंड गाइनोशियम के बारे में डिटेल में पढ़ते हैं। तो बच्चों ये एंड्रोशियम के लिए, एंड्रोशियम का इंडिविजुअल मेंबर, जैसे हमारा कैलिक्स का इंडिविजुअल मेंबर था सेपल, कोरोला का इंडिविजुअल मेंबर था पेटल्स, वैसे एंड्रोशियम का इंडिविजुअल मेंबर होता है स्टेमन। अब यहां पे ध्यान से देखना बात, स्टेमन में आता है men and it's a male reproductive part, ठीक है। एंड्रोशियम क्या है बच्चों? एक male reproductive part, male reproductive part, okay, इस बात को याद रखना बच्चों। अब यहां पे मैं तुम्हें दो व्यू दिखा रहा हूं, एक डोर्सल व्यू, एक वेंट्रल व्यू, ठीक है। डोर्सल मतलब पीछे से, वेंट्रल मतलब आगे से, ठीक है। अब जरा यहाँ पे ध्यान से देखो, मतलब डोर्सल पीछे आगे से भी समझने से ज्यादा अच्छा रहेगा। डोर्सल व्यू को तुम ऐसे समझ लेना कि अगर तुम अपने चेस्ट को नीचे रख के सो जाओगे तो जिस पार्ट पे तुम्हारा डी फोर धूप गिरेगा वो डोर्सल है, मतलब आगे वाला क्या है तुम्हारा वेंट्रल है, पीछे वाला तुम्हारा डोर्सल है। तो उसी तरीके से हम डोर्सल और वेंट्रल देख रहे हैं। तो यहाँ पे जो ये एक छोटा सा पार्ट दिख रहा है इसको हम लोग एंथर बुलाते हैं, और ये जो एक छोटा सा लाइन जैसा दिख रहा है इसको हम लोग फिलामेंट बुलाते हैं। अब ये जो एंथर है इसके अंदर क्या होता है बच्चों? पोलन, पोलन ग्रेन्स होता है। इसके अंदर क्या होता है, ऐसे, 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 यहाँ पे जो मैंने दिखाया है पोलन ग्रेन्स होता है। पोलन ग्रेन्स कंटेन करते हैं मेल गैमेट्स, और एक पोलन ग्रेन मतलब मान लो कि ये एक पोलन ग्रेन है, एग्जाम्पल के लिए लेट्स से कि ये एक पोलन ग्रेन है, ठीक है। इस एक पोलन ग्रेन के अंदर दो male gametes. It's a very important statement, आगे काम आने वाला है। मैंने क्या बोला, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में होता है एंथर और फिलामेंट। एंथर के पास क्या होता है बच्चों? पोलन ग्रेन। पोलन ग्रेन क्या है? मेल पोलन ग्रेन के अंदर है मेल गैमेट्स। एक पोलन ग्रेन के अंदर होता है दो मेल गैमेट्स, ठीक है। चलो इंडिविजुअल मेंबर को स्टेमन बुलाते हैं। क्वेश्चन है व्हाट इज स्टेमन। अब तुम्हें पता है कि स्टेमन क्या होता है, ए बी सी डी में से जो पंद्रहवां क्वेश्चन है इसका तुम आसानी से आंसर दे सकते हो। अगला वाला जो अपना क्वेश्चन है वो ध्यान से सुनना। स्टेमन कंसिस्ट ऑफ, स्टेमन किस चीज से बना हुआ होता है बच्चों? अगले क्वेश्चन पे जाने से पहले, ठीक है, मुझे एक सेकंड दे दो कि मैं थोड़ा सा ना सेटिंग्स में बदलाव कर सकूं। क्रॉलिंग डायरेक्शन को कर देते हैं हम हॉरिजॉन्टल। अब क्या होगा ना कि अपन ऐसे पेज को ला सकते हैं, इसमें ना क्या गड़बड़ हो रहा था नीचे, ठीक है। तो स्टेमन कंसिस्ट ऑफ डैश, तो मैं इसका नीचे कमेंट में आंसर बताना है। चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या है, अगला क्वेश्चन क्या है मैं, अगला वाला हमारा टॉपिक है गाइनोशियम। गाइनोशियम क्या होता है बच्चों? फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है, ठीक है। फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट लिख देना, मैं लिख रहा हूं यहाँ पे, ठीक है, ओके। अब यहां पे अगर तुम इसको ध्यान से देखोगे, इसके डायग्राम को अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको दिखेगा कि इसके इंडिविजुअल पार्ट को हम कार्पेल बुलाते हैं। क्या बुलाते हैं? कार्पेल। इसका एक और नाम है बच्चों पिस्टल, ठीक है, कार्पेल या फिर हम इसको पिस्टल बुला सकते हैं। अभी देखो ऊपर की तरफ ये वाला जो एक एंड दिख रहा है तुम्हें ऐसा वाला, इसको हम लोग स्टिग्मा बुलाते हैं और स्टिकी इन नेचर होता है, थोड़ा चिकट होता है, ठीक है, ऐसा चिपकता है, स्टिकी इन नेचर होता है। फिर यहाँ पे देखो नीचे जो एक पाइप जाएगा यहाँ से, ठीक है, हॉलो पाइप जाएगा, उस हॉलो पाइप को हम लोग स्टाइल बुलाते हैं। ये अंदर से हॉलो होता है जिसमें से कोई भी चीज ट्रैवल कर सकता है। बाहर से जो तुम्हें ये स्ट्रक्चर दिख रहा है ओवरऑल, इस बाहर से के स्ट्रक्चर को ओवेरी बुलाया जाता है और इसके अंदर होता है छोटे छोटे से ऐसे ऐसे छोटे छोटे से, आगे फोटो दिखाऊंगा, ओव्यूल। क्लियर है? कार्पेल या फिर पिस्टल बुलाते हैं इंडिविजुअल मेंबर को। गाइनोशियम क्या है? Female reproductive part.
अगर अब तुम्हें सारे के सारे ये सारी बातें समझ में आ गई है तो अब हम आगे जा सकते हैं और एक क्वेश्चन कर सकते हैं और उसके बाद हम और डिटेल में फर्टिलाइजेशन के बारे में पढ़ेंगे। अ कार्पेल और अ पिस्टल मैंने तुम्हें बताया था कंसिस्ट ऑफ, तुम्हें बताना इन तीनों में से क्या है। ये सत्रहवां क्वेश्चन है, इसका तुम्हें आंसर नीचे कमेंट में बताना है। बच्चों अभी हमने क्या बोला कि ओवेरी है, ये बाहर वाला ओवरऑल स्ट्रक्चर ओवेरी है और इसके अंदर क्या होगा, छोटा छोटा सा ओव्यूल होगा। मैंने तुम्हें कहा था कि ओव्यूल को हम बाद में डिटेल में देखेंगे, तो इस ओव्यूल को डिटेल में पढ़ते हैं। बच्चों यहां पे जो तुम्हें ऐसे एक बैग लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये बैग लाइक स्ट्रक्चर को बोलते हैं एम्ब्रियो सैक। ये कहां पे होता है, ओव्यूल के अंदर होता है। छोटे छोटे से जो ओव्यूल थे ना उसके अंदर होता है। मतलब मान लो वो डायग्राम जो हमने अभी देखा था थोड़ी देर पहले, वो कुछ ऐसा था, एम आई राइट? और मैंने बोला था कि उसके अंदर ऐसे छोटे छोटे से ओव्यूल होंगे, तो इस ओव्यूल के अंदर में होता है एम्ब्रियो सैक। क्लियर हो गया? इस एम्ब्रियो सैक के अंदर तुम्हें कुछ चीजें दिख रही होंगी, दो तीन चीजें दिख रही हैं। अब यहां पे सबसे पहले ये देखते हैं, इसको बोलते हैं पोलर न्यूक्लियाई, ठीक है। ये पोलर न्यूक्लियाई, ये हैप्लॉइड इन नेचर है, हैप्लॉइड मतलब तुम्हें पता है। फिर देखो यहां पे जो तुम्हारा ये है, इसको बोलते हैं एग सेल। ये भी कैसा है बच्चों, ये भी हैप्लॉइड इन नेचर है। हैप्लॉइड का मतलब तुम्हें पता है, ठीक है। ये जो दो चीजें इसको साइनर्गिड्स कहते हैं, और यहाँ पे जो ये तीन है इसको हम लोग बोलते हैं एंटीपोडल सेल्स। अब देखो अगर तुम ये दोनों याद नहीं भी रखोगे तो चलेगा, लेकिन ये वाला और ये वाला तुम्हें याद रखना है। क्लियर है? चलो तो ये हो गया हमारा ओव्यूल के बारे में। अब ओव्यूल के बाद थोड़ा आगे जाते हैं और समझते हैं क्वेश्चन को, और उसके बाद फिर हम अगले टॉपिक पे जाएंगे जिसमें हम ओवरऑल देखेंगे और फिर हमें डबल फर्टिलाइजेशन के बारे में पढ़ना है। तो क्वेश्चन देखो, देखो ध्यान से क्या है क्वेश्चन। क्वेश्चन पूछ रहा है how many ovules can be present in a ovary of a plant. एक प्लांट के ओवरी में कितने ओव्यूल्स हो सकते हैं, पता करो और आंसर करो, ठीक है। चलो अगला जो है हमारा, ये देखो, ये ओवरऑल हम देख लेते हैं हमने क्या क्या पढ़ा। हमने पढ़ा बच्चों कि ये वाला जो पार्ट है जो मैं तुम्हें बताया था, छोटा सा पेडिसिल जो सपोर्ट करता है फ्लावर को, ठीक है। फिर हमने पढ़ा कि यहाँ पे ये है स्टेमन इंडिविजुअल मेंबर एंड्रोशियम का, ठीक है। फिर इसके ऊपर है ये एंथर, और इधर ही छोटा सा एक फिलामेंट होगा, हमने लिखा नहीं है लेकिन यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि इधर फिलामेंट होगा एक, ठीक है। फिर ये जो है ये पेटल्स है बच्चों, ये पेटल्स है, और यहाँ पे एक स्टिग्मा है जो स्टिकी होता है, ये इसको हम पिस्टल बुलाते हैं या फिर कार्पल बुलाते हैं इंडिविजुअल मेंबर्स को। यहाँ पे हमारा ओवेरी है बच्चों, और ये सेपल्स है। तो ये सारी चीजें हमने डिटेल में पढ़ ली है। एक बार अगर मैं समराइज करने जाऊँ तो मैं एक बार बता देता हूँ। सबसे पहले हमने पढ़ा कि कैलिक्स, ठीक है, कैलिक्स के इंडिविजुअल मेंबर्स को हम लोग सेपल्स बुला रहे थे। फिर दूसरा हमने पढ़ा बच्चों कोरोला, कोरोला के इंडिविजुअल मेंबर्स को हम लोग पेटल्स बुला रहे थे। फिर हमने मेल रिप्रोडक्टिव एंड्रोशियम पढ़ा, ठीक है, एंड्रोशियम पढ़ा। एंड्रोशियम के पार्ट को हम स्टेमन बुलाते हैं बच्चों, ठीक है। फिर हमने चौथा पढ़ा गाइनोशियम, ठीक है।
गाइनोशियम के इंडिविजुअल पार्ट को बच्चों हम लोग पिस्टल बुलाते हैं या फिर कार्पेल बुलाते हैं, क्योंकि मैं तुम्हें लिख के पहले बता चुका हूँ, कार्पेल बुलाता है। इतना सब कुछ हमने पढ़ा। ये मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है और ये फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, ये सब तुम्हें समरी में याद रखना है। अब अगला क्वेश्चन देखो क्या है, which of the following is not a part of reproductive plants organs in plant. अगर मैं रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स इन प्लांट की बात करूंगा तो इनमें से कौन सा नहीं है, क्योंकि मैंने तुम्हें बताया मेल कौन सा होता है फीमेल कौन सा होता है, तुम आंसर कर सकते हो उसको कमेंट में। अब अगला वाला देखो क्या है, pollen grains are transferred from anther to stigma. अब मान लो कि ये तुम्हारा एंथर है, राइट, ये वाला तुम्हारा एंथर है और ये वाला पार्ट क्या है, स्टिग्मा है, जो स्टिकी हो जाता है। तो ये जो स्टिग्मा है ना बच्चों, ये क्या होता है, stigma become sticky during pollination. ये पॉलिनेशन के टाइम में ना थोड़ा स्टिकी हो जाता है, चिकट हो जाता है, ठीक है। अभी यहाँ पे देखो ये जो एंथर है इसके अंदर क्या था बच्चों, पोलन ग्रेन था, हमें पता है, ठीक है। तो मान लो कि यहाँ से एक पोलन ग्रेन उड़ करके यहाँ पे चला गया, ठीक है, यहाँ पे कुछ पोलन ग्रेन्स यहाँ पे चले गए। तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं पॉलिनेशन, कि एंथर से पोलन ग्रेन कहां तक गया, स्टिग्मा तक गया। अब ये पॉलिनेशन भी बच्चों दो प्रकार का होता है, एक होता है सेल्फ पॉलिनेशन और एक होता है क्रॉस पॉलिनेशन। इसके बारे में तुमने लोअर स्टैंडर्ड्स में पढ़ा होगा, इसके ऊपर क्वेश्चंस आता है और आपके टेक्स्ट बुक में एक छोटा सा डब्बे में लिखा हुआ है, पढ़ोगे आपको आराम से समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब देखो मान लो कि यहां से उड़ करके पोलन ग्रेन गया, तो पोलन ग्रेन बच्चों मान लेते हैं कि एक पोलन ग्रेन है जो यहाँ पे पहुंच चुका है। हमें पता है एक पोलन ग्रेन के अंदर क्या होता है बच्चों, दो मेल गैमेट होता है, जो कि मैंने यहाँ पे दिखाया, जो कि निकल चुका है। तो अभी ध्यान से पढ़ो क्या लिखा है, pollen grain germinate when they fall upon the sticky stigma. और दूसरा लिखा है two male gametes are released and they travel through the pollen tube and reaches ovary. इस दोनों लाइन को समझना बहुत जरूरी है क्योंकि बच्चे इसको मिसअंडरस्टैंड करते हैं। जरा समझते हैं बच्चों, ये पोलन ग्रेन गिरा और ये पोलन ग्रेन जर्मिनेट होगा, मतलब ये नीचे की तरफ ग्रो करेगा, ठीक है। ये पोलन ग्रेन गिरा और ये जर्मिनेट होगा और इस हॉलो थिंग के थ्रू ये अंदर जाएगा, किसको, स्टाइल के थ्रू। और यहां पे ही क्या कर देगा ये, ये इसके थ्रू अंदर के थ्रू ये जो दो पोल, जो दो मेल गैमेट है, ठीक है, क्या है बच्चों, दो दो जो मेल गैमेट है, इन दो मेल गैमेट को भी रिलीज कर देगा। और ये दो मेल गैमेट कहां जाएंगे फिर धीरे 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 they will travel reach to ovary, अंदर वाला पार्ट, ठीक है। तो मान लेते हैं कि बच्चों की ये जो हमारा पोलन ट्यूब था उसके थ्रू मेल गैमेट आ गया और एम्ब्रियो सैक तक पहुंच गया स्टाइल के द्वारा। स्टाइल के द्वारा कहां तक पहुंच गया, ये स्टाइल के द्वारा ऐसे होते हुए एम्ब्रियो सैक तक पहुंच गया, मतलब ये इधर ओव्यूल में पहुंचा, ठीक है। और ओव्यूल के अंदर क्या था बच्चों, छोटा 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 एम्ब्रियो सैक, तो इस एम्ब्रियो सैक के अंदर दोनों पहुंच चुके हैं, ठीक है। अब बच्चों जब ये एम्ब्रियो सैक के अंदर पहुंच जाएगा, tip of the pollen tube burst and two male gametes are release inside the embryo sac, तो दो मेल गैमेट भी बेसिकली वहां पे रिलीज हो चुके हैं। अब मान लो कि हमारे ये दो मेल गैमेट थे, ठीक है, वो यहां से ऐसा ट्रैवल करते करते यहां तक आ चुके हैं, ओके। अब यहां पे होता है डबल फर्टिलाइजेशन, जिसको समझना बहुत जरूरी है। देखो क्या होगा, one male gamete utilizes unites with the egg cell to form zygote. अब यहां पे दो मेल गैमेट था बच्चों, इन दो मेल गैमेट में से एक मेल गैमेट क्या होगा, एग सेल के साथ यहीं पे फर्टिलाइजेशन कर लेगा। फर्टिलाइजेशन करने का क्या बनाएगा, एग सेल के साथ बनेगा जाइगोट। Got it. अच्छा, Second male gamete unites with the two polar nuclei, यहां पे दो पोलर न्यूक्लियाई है, सेकेंड मेल गैमेट जो है वो उसके साथ जाएगा और यूनाइट करेगा और वो बनाएगा बच्चों इंडोस्पर्म। क्या बनाएगा यहाँ पे? इंडोस्पर्म बनाएगा। तो दो बार फर्टिलाइजेशन हो रहा है, एक बार एक्सेल के साथ हो रहा है और एक बार पोलर न्यूक्लियाई के साथ हो रहा है। तो इसीलिए जो हम इसको कहते हैं, इसको हम क्या कहते हैं बच्चों, इसको हम लोग कहते हैं डबल फर्टिलाइजेशन, यहाँ पे लिखा ही है, ठीक है। Why we call it as double fertilization वाला क्लियर हो गया। अभी इस ये जाइगोट का क्या होगा और भैया ये एंडोस्पर्म का क्या होगा ये बताओ, तो ये हम आगे देखने वाले हैं। अभी जरा ध्यान से सुनो, आपको ये याद रखना है कि एग सेल के साथ यूनाइट करके क्या बनाता है बच्चों, जाइगोट बनाता है, ठीक है। और दूसरा पोलर न्यूक्लियाई के साथ यूनाइट करके क्या बनाता है बच्चों, एंडोस्पर्म बनाता है। तो ये तुम्हें किसी भी तरीके से याद रखना होगा, तो तुम कैसे याद रख सकते हो बताओ मुझे, एक को याद कर लो। तो मैं क्या बोलता हूँ, ई डबल जी एग होता है, ऐसा करके आप याद रख सकते हो, जी जेड ऐसा कुछ तो लॉजिक लगा सकते हो, ठीक है। या फिर कुछ और कर लो यार, एग के साथ जाइगोट तो बोलते, ऐसा बोल सकते हो, एक के अंदर जाइगोट होता है येलो वाला, ऐसे करके तुम याद कर सकते हो। जो जो भी तुम्हें कोई भी निंजा टेक्निक लगानी है, निंजा टेक्निक लगा के याद कर लेना कि एग सेल के साथ जब यूनाइट होता है तो क्या बनाता है, जाइगोट बनाता है। चलो अब बच्चों मान लो कि यहाँ पे सब कुछ हो चुका है, फर्टिलाइजेशन हो चुका है, डबल फर्टिलाइजेशन। अभी यहाँ पे क्या होगा बच्चों, ये जो छोटा छोटा था इसको हम क्या बोलते थे, याद करो, मैं तुम्हें दो बार बता चुका हूं पहले, ओव्यूल बोलते हैं। ये जो ओव्यूल है, ये छोटे छोटे से जो ओव्यूल है ना, ये बहुत सारे हैं ना, तो अगर मैं एक फल की बात करता हूं तो एक फल के अंदर बहुत सारे क्या होते हैं, तुम बोलोगे सीड, ठीक है। तो ओव्यूल जो है, जो छोटे छोटे येलो वाले हैं, वो किसमें डेवलप होंगे बच्चों, सीड बनेगा उससे, ठीक है। और जो ये बड़ा सा ओवेरी है वो क्या बनेगा बच्चों, ये बड़ा सा ओवेरी क्या बनेगा, ये फ्रूट बनेगा। अब इसको भी हमें याद रखना है, तो हम कैसे याद रख सकते हैं कि ovule will develop into a seed. तो देखो मेरी बात ध्यान से सुनो, और क्या एक और दिक्कत होता है कि ओव्यूल अंदर होता है और ओवेरी बाहर होता है, ये भी बच्चों को अक्सर याद नहीं रहता है। अगर ये भी याद रहेगा तो काम चल जाएगा। तो देखो यार, ओवेरी बाहर होता है तो स्पेलिंग देखो ओ वी, ठीक है, दोनों में ओ वी सेम ही है। फिर क्या आ रहा है, ए आ रहा है, आर वाई, और फिर क्या आ रहा है, ओ वी यू एल ई। अब अगर तुम अल्फाबेटिकली भी देखोगे तो पहले ए आता है, तो अगर तुम बाहर से देखोगे तो पहले बाहर क्या आएगा बच्चों, पहले बाहर आना चाहिए ओवेरी और उसके अंदर आना चाहिए यू, तो यू मतलब ओव्यूल जो कि सीड बनता है। तो बाहर फ्रूट, तो ऐसे याद रखना, a fruit has seeds in it, ये तो यूनिवर्सल ट्रूथ है, ठीक है, काफी सारे ऐसे फल होते हैं, तो तुम्हें याद रहेगा बाहर फ्रूट है और अंदर क्या है, सीड है, और सीड कौन बनेगा, जिसमें यू आएगा, ओव्यूल। क्लियर है? चलो अब आगे बढ़ते हैं और एक और चीज समझते हैं कि अभी तक हमने वो एंडोस्पर्म वाला नहीं समझा। तो ये जो फ्रूट है वो एक दिन मान लो एक फ्रूट है वो बड़ा होगा और वो फूट जाएगा और उसके अंदर के सीड्स जमीन पे गिरेंगे, ठीक है। Seeds fall upon the ground and germinate. ये सीड क्या करेंगे फिर जर्मिनेट होना शुरू कर देंगे under favourable condition. Of course इसको न्यूट्रिएंट्स चाहिए, इसको वाटर चाहिए, सैंड के आ, रेत बोल रहा हूँ, जमीन के अंदर ये होगा। और जो जाइगोट है वो डेवलप हो जाएगा by getting energy from the endosperm. तो इसके अंदर जो जाइगोट है, ठीक है, वो क्या होगा, उसको एनर्जी कहाँ से मिलेगा डेवलप होने के लिए, एंडोस्पर्म के से मिलेगा। अब एंडोस्पर्म कहाँ से बना था, जब पोलर न्यूक्लियाई के साथ एक मेल गैमेट ने यूनाइट किया था और फिर एक पेड़ ऐसे बढ़ जाएगा। तो यहां तक ये क्लियर है, एकदम सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं। अब बच्चों मैंने आपको ये बताया कि ovary will develop into fruit and ovule will develop into seed, ये बात को याद रखना, नोट्स में लिखा हुआ है। और क्वेश्चन है name the male reproductive organ in flower of a plant. तुम्हें बताना मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन क्या है, सेपल है, पेटल है, स्टेमेन है या फिर पिस्टल है, नीचे कमेंट में बता देना। अगला क्वेश्चन है name the female reproductive organ in the plant, sepal, petal, stamen, pistil, जो भी इसका आंसर है वो भी नीचे तुम्हें कमेंट में बताना है। और अगला हमारा जो टॉपिक है उसको अब हम स्टार्ट करेंगे, Sexual Reproduction in Humans. हमारा जो अगला टॉपिक है वो है Sexual Reproduction in Humans. अब ह्यूमंस में एक मेल होता है और एक फीमेल होता है। मेल प्रोड्यूस करता है male gamete which is sperm, और फीमेल प्रोड्यूस करती है female gamete which is egg या फिर ओवा, दोनों का फ्यूजन होता है। और यहाँ पे फर्टिलाइजेशन के बाद बनता है जाइगोट, जाइगोट डेवलप होता है एम्ब्रियो में और एम्ब्रियो से बनता है बेबी। ये चीज हम ऑलरेडी डिटेल में पढ़ चुके हैं, इसलिए इतना फास्ट फॉरवर्ड बताया। अब देखो यार, मेल और फीमेल दोनों के अंदर जैसे जैसे उम्र बढ़ती है कुछ चेंजेस आने लगते हैं। मतलब जो चिल्ड्रंस होते हैं यूजुअली उनके अंदर जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होता है वो डेवलप नहीं होता है। मेल या फीमेल में जो चिल्ड्रंस है उनके अंदर रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स डेवलप नहीं होता है। गर्ल्स के अंदर स्टार्ट हो जाता है दस से बारह साल की उम्र में डेवलप होना, और बॉयज के अंदर स्टार्ट हो जाता है तेरह से चौदह साल के उम्र में डेवलप होना। इसी चीज को हम कहते हैं प्यूबर्टी। अब देखो क्या है, puberty is the period during which the sexual organs develop in boys and girls. Puberty वो पीरियड होता है जिसके समय में सेक्सुअल ऑर्गन जो होता है बॉयज और गर्ल्स के अंदर वो डेवलप होना शुरू कर देता है। अब देखो अगर मैं बॉयज की बात करूं तो सबसे पहले जो प्यूबर्टी में चेंजेस आता है वो होता है कि चेस्ट के ऊपर हेयर्स आ सकता है। अब देखो कुछ कंपलसरी नहीं कि पक्का तुम्हारे चेस्ट पे बाल आएगी, कुछ लोग नहीं आते, but hairs on the chest दिखेगा, फेस पे बाल दिखेंगे, दाढ़ी, आर्मपिट्स इस जगह पे तुम्हें बाल देखने को मिलेगा, प्यूबिक रीजन मतलब बिटवीन the thighs, मतलब मान लो कि ये तुम्हारा पैर है, ठीक है, और ये पैर के पास यहाँ पे थाइज के पास इस जगह पे तुम्हें बाल देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद ब्रॉडनिंग ऑफ शोल्डर, ये जो शोल्डर्स है ये थोड़े ब्रॉड हो जाते हैं। इरक्शन ऑफ पेनिस, जो पेनिस होता है वो इरक्ट होने लगता है, मतलब वो सीधा होने लगेगा इस तरीके से, ठीक है। और टेस्टोस्टेरोन का प्रोडक्शन बढ़ जाता है, टेस्टोस्टेरोन ही वो हार्मोन है जो आपको मेलनेस वाली कैरेक्टरिस्टिक देता है। अगर मैं फीमेल की बात करूं तो चेंजेस जो गर्ल्स में होते हैं वो है hairs on the armpits, armpits मतलब इस जगह पे बाल होना शुरू हो जाएंगे। उसके बाद प्यूबिक रीजन में भी बाल होंगे बिटवीन the thighs. उसके बाद इनलार्जमेंट ऑफ ब्रेस्ट, मतलब मेमरी ग्लैंड जो है उन वो बढ़ने लगता है। कारण है कि फीमेल को अपने यंग वन को ब्रेस्ट फीडिंग करनी होती है, ठीक है। ब्रॉडनिंग ऑफ हिप्स, जो हिप्स है, ठीक है, जो कमर के नीचे का पार्ट है हिप्स, वो भी थोड़ा ऐसा चौड़ा होने लगेगा, ब्रॉड होने लगेगा। अब ये ब्रॉड होने के पीछे का कारण है कि फीमेल को रिप्रोड्यूस करना होता है, बच्चा पैदा करती है फीमेल, ठीक है। इसके अलावा थाइस भी थोड़ा सा ब्रॉड हो, मेंस्ट्रुएशन साइकिल स्टार्ट हो जाएगा। मेंस्ट्रुएशन साइकिल के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, डोंट वरी, ठीक है। एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन का सिक्रेशन बढ़ जाता है प्यूबर्टी के समय में, ठीक है। अब सबसे पहले डिटेल में बात करते हैं Male reproductive system का। तो मैं आपको एनसीईआरटी में जो डायग्राम है वो भी दिखाऊंगा और आपके टेक्स्ट बुक का जो ये डायग्राम है वो भी मैं दिखाऊंगा, बट मैं एक्सप्लेन करता हूं आपके इस वाले डायग्राम से, ठीक है। अब देखो, सबसे पहले हम बात करेंगे टेस्टिस के बारे में। अब देखो, टेस्टिस लिखा है दैट मींस कि प्लूरल है, और अगर सिंगुलर लिखना है, एक की बात करेंगे तो हम टेस्टिस लिखेंगे, टेस्टिस, टेस्टिस, याद रखना। ये ओवल शेप के होते हैं, बॉडी के बाहर होते हैं, स्पर्म बनाने का काम करते हैं और टेस्टोस्टेरोन प्रोड्यूस करते हैं। एक और चीज यहीं पे देख लेते हैं, ठीक है, आगे बढ़ने से पहले, कि ये जो होते हैं ना स्कॉटम के अंदर होते हैं, तो स्कॉटम का काम क्या है, टेस्टिस को सही जगह पे रखना। अब ये दोनों चीजें अगर तुमने देख लिया तो तुम्हारा जो नोट्स होगा उसमें मैं तुम्हें बताते जाता हूं कि Male reproductive system जब तुम करोगे तो सबसे पहले तुम्हें लिखना है टेस्टिस, ठीक है, दूसरा तुम्हें लिखना है डिटेल में स्कॉर्टम, ठीक है, ये दोनों तुम्हें लिखना है। Male reproductive system डायग्राम बनाओगे, ये लिखोगे इसके बारे में, तो जो टेस्टिस के बारे में मैंने बताया वही लिखना है तुम्हें, ठीक है। तो ये देखो, ये जो टेस्टिस है तुम्हारे ओवल शेप के टेस्टिस है, ठीक है, उसके बाहर में जो ये वाला पार्ट दिख रहा है तुम्हें, जो इसको होल्ड करके रखेगा, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, स्कॉटम बोलेंगे। तो तुम यही डायग्राम बनाओ, क्लियर है। अब मान लेते हैं कि हमने एक टेस्टिस लिया और उसको बीच से काट दिया, तो हमें कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। अब इस तरीके के स्ट्रक्चर में अगर तुम डिटेल में देखोगे तो यहाँ पे तुम्हें कुछ नेटवर्क जैसे दिख रहे हैं, ये वाले ऐसे बहुत सारे दिख रहे हैं तुम्हें, राइट। तो ये जो है इस चीज का नाम है सेमिनिफेरस ट्यूबुल्स। यही वो जगह है जहां पे सेल डिवीजन के बाद, ठीक है, सेल डिवीजन से स्पर्म का प्रोडक्शन होता है। अब यहां से जो तुम्हारा स्पर्म बना है, मान लेते हैं कि इसकी मैं एग्जांपल ले लेता हूं, ठीक है, तो यहां से जो स्पर्म बना है वो इस वाले पिंक वाले पार्ट में जाएगा जिसको मैं हाईलाइट कर रहा हूं, ठीक है। और यहां पे भी तुम्हें एक नेटवर्क जैसी चीजें दिख रही होंगी थोड़ी सी, तो यहां पे हमारा स्पर्म ट्रेवल करेगा। इस चीज का नाम है रेटे टेस्टिस। ये वाला डायग्राम तुम्हें याद रखने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद तुम्हारा जो स्पर्म है वो यहां से आगे ट्रैवल करेगा, इधर से ऐसे दिख रहा है तुम्हें, ये इस चीज को बोला जाता है वासा इफ्रेंसेस, जो अंदर है उसको वासा इफ्रेंसेस बोलते हैं। फिर यहां से होते हुए जो तुम्हारा स्पर्म है वो इधर आएगा इपिडिडाइमिस में। इपिडिडाइमिस क्या है तुम्हें अगला लिखना है। तो इपिडिडाइमिस तुम्हारा वो जगह है जो स्टोर करता है स्पर्म को जो टेस्टिस से बनाए गए हैं। अगर तो हमारे इस वाले डायग्राम में अगर हम बात करें तो इपिडिडाइमिस यहाँ पे हमें दिखाया है, ये हमारे टेस्टिस के ऊपर। अब ये जो इपिडिडाइमिस है वो एक पाइप के थ्रू जा रहा है, और ये जो पाइप है देखो इधर वाला भी ऐसे जा रहा है, और इधर वाला अगर हम बात करें तो ये आगे एक पाइप के थ्रू जा रहा है यहाँ पे नीचे, ठीक है, देख रहे हो तुम यहाँ पे मीट कर रहा है। तो ये जो पाइप है इसको बोला जाता है वास डिफरेंसेस, बाहर की तरफ जो है उसको क्या बोलेंगे, वास डिफरेंसेस। यही पाइप जब अंदर की तरफ रहेगा, मान लो ये जो ट्यूब है ये जब अंदर की तरफ रहेगा वास इफरेंसेस बोलेंगे, जो कि हम इस डायग्राम में देखा था हमने, वास इफरेंसेस जो कि अंदर की तरफ है छोटा छोटा सा, और ये जब बाहर की तरफ चला जाएगा एपिडिडाइमिस से बाहर तो इसको हम बोलेंगे वास डिफरेंसेस। तो दूसरा तुम्हें ये याद रखना है। तो एक तुम्हारा यहाँ पे अगला क्या लिखोगे तुम, एपिडिडाइमिस।
ठीक है, और फिर तुम लिखोगे वास डिफरेंसेस, बाकी अंदर का नहीं भी लिखोगे तो भी चलेगा, वास डिफरेंसेस तुम लिखोगे। अच्छा आगे बढ़ते हैं बच्चों, अब यहाँ तक क्लियर हो गया अपने को। अब देखो यहाँ पे ये भी हो चुका है, ये भी हमने देख लिया। और अब सवाल ये उठता है कि भैया टेस्टिस बाहर क्यों है, ठीक है, why testis are outside the body. Testis बाहर इसलिए होता है क्योंकि टेस्टिस में स्पर्म का प्रोडक्शन होता है, और स्पर्म के प्रोडक्शन के लिए दो से तीन डिग्री कम चाहिए हमारे नॉर्मल बॉडी से, दैट इज द रीजन, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हो गया वास डिफरेंसेस का काम क्या है, कैरी स्पर्म, स्पर्म कैरी करता है वो, तुम्हें बताया था मैंने, एक पाइप जैसा है। फिर स्कॉटम में तुम्हें बता चुका हूं। अगला है सेमिनल वेसिकल और प्रोस्टेट ग्लैंड, जरा पढ़ लेते हैं, लिखना भी है तुम्हें ये, ठीक है। मिक्स करता है secretion and mix the semen thick fluid, मैं समझाता हूं इसका मतलब क्या है। फिर हमारा है यूरिथेरा और फिर है पेनिस। पेनिस क्या है, यूरोजेनिटल ऑर्गन, तुम्हारे डायग्राम में लिखा रहेगा। और यूरिथेरा का काम है bring semens and urine to the penis, यहाँ पे ये खत्म हो जाएगा। तो एक एक करके बात करते हैं कि हमने क्या क्या पढ़ा है इस डायग्राम में। हमने बात किया सबसे पहले, हमने सबसे पहले बात किया, ये हम बात कर चुके हैं, ये, आ, यहां से हम आगे बढ़े और फिर हमने बात किया सेमिनल वेसिकल और प्रोस्टेट ग्लैंड के बारे में, ठीक है। तो यहां पे तुम्हें दिख रहा है ये ऐसे कटा कटा सा, ठीक है, ऐसा लग रहा है किसी ने कुछ चबा के रख दिया, ठीक है। तो ये जो है इसको बोला जाता है सेमिनल वेसिकल। और यहाँ पे नीचे जो तुम्हें इस तरह दिल जैसा पार्ट जो दिख रहा है पीछे की तरफ, इस दिल जैसा पार्ट को हम बोलते हैं प्रोस्टेट ग्लैंड। अब ये जो दोनों है बच्चों, और इन, इनफैक्ट ये जो कोपर्स ग्लैंड है यहाँ पे दिख रहा है तुम्हें, ठीक है, ये जो कोपर्स ग्लैंड है, इन सबका काम क्या है कि ये अपने फ्लूइड को, अपने सिक्रेशन को स्पर्म के साथ मिलाते हैं। जब वो मिलाते हैं तो स्पर्म जो होता है वो थिक हो जाता है, लिक्विड के जैसा हो जाता है, थिक हो जाता है, और उस चीज को हम सीमेन कहते हैं। Is it clear? तो हम अगला क्या लिखेंगे, जाते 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 यहाँ पे ऐसे हम लोग एक राक्षस के जैसा सीन दिखा देंगे और इसका नाम होगा सेमिनल वेसिकल, उसके पीछे एक दिल दिखा देंगे जिसका नाम होगा वासा डिफरेंसेस। फिर आता है हमारा यूरिथेरा। तो अभी जरा ध्यान से देखना, यूरिथेरा यहां पे देखो, यहां से जब हम अंदर गए, ठीक है, इस जगह से हम अंदर आए, तो ये एक लाइनिंग अंदर की तरफ जा रही है, देख रहे हो, तो एक लाइनिंग दिख रहे हो, ये जो एक लाइनिंग है इसी चीज को हम बोलते हैं यूरिथेरा। क्या बोलते हैं बच्चों, इस चीज को यूरेन, यूरोजेनिटल डक्ट बोला जाता है, या फिर इसी का नाम है यूरिथेरा, ठीक। अब इस यूरिथेरा के बाहर में तुम्हें एक मसल, मसल वाली चीज दिख रहा है, इस चीज को हम बोलते हैं पेनिस। ये पेनिस यूरोजेनिटल ऑर्गन है, मतलब इसके अंदर से स्पर्म भी जाएगा, ठीक है, और इसके अंदर से हमारा सुसु भी जाएगा, मतलब यूरिन भी जाएगा, तो दोनों पास हो रहे हैं। So this was all about male reproductive system. देखो यूरिनरी ब्लैडर अगर आप याद रख सकते हो तो आप रखो, ऐसे भी आप एक्सक्रीटरी सिस्टम में पढ़ते हो तो आपको याद रहेगा, नहीं भी रख सकते हो तो कोई बात नहीं है, इजेकुलेटरी डक्ट याद नहीं भी रहेगा तो भी चलेगा, ठीक है। आ, बाकी आपको जो जो मैंने बाकी बताया सबका सब याद रख लो, ठीक है। सिंपल सा डायग्राम है, दो चार बार प्रैक्टिस करोगे आ जाएगा। चलो बाकी तुम ये वाला भी डायग्राम बना सकते हो, सारे पार्ट वही है और कुछ नहीं है।
मूविंग फर्दर बच्चों, अब हम बात करने वाले हैं Female reproductive system के बारे में। तो Female reproductive system जो होता है, इसके जितने भी ऑर्गन्स होते हैं इनसाइड द बॉडी होता है, जैसे Male reproductive system बाहर की तरफ है, तो all the organs of female reproductive systems are in the abdominal cavity, इस जगह पे होता है और ये इस प्रकार का होता है। चलो एक डिटेल में बात करते हैं इसके बारे में। तो पहले पार्ट्स के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले देखो बच्चों, ओपनिंग यहाँ पे, ठीक है, तो ये जो ट्यूब लाइक ओपनिंग है इसको वजाइना बोला जाता है। ये वो जगह है वजाइना जहां से बेबी बाहर आता है और स्पर्म अंदर जाता है, ठीक है। फिर देखो तुम यहाँ पे अगर अंदर आ जाओगे तो यहाँ पे तुम्हें दिखेगा सर्विक्स। ये क्या है, सिंपली एक ओपनिंग है यूटेरस के लिए। यूटेरस ये वाला पार्ट है जहां पे बेबी डेवलप होता है, इसको उम भी बोलते हैं, बच्चेदानी, ठीक है। उसके बाद तुम यहाँ पे थोड़ा सा आगे जाओगे तो तुम्हें ये दो हाथ की तरह कुछ दिख रहा होगा, ये दो हाथ की तरह दिख रहा है, ये दोनों जो हाथ की तरह है इसको ओविडक्ट बोलते हैं। ये पेयर में है, दो है, इसका नाम है फैलोपियन ट्यूब। हर एक चीज को डिटेल में पढ़ने वाले हैं। और फिर वहां पे ऐसे नीचे दो पार्ट देख रहे होगे, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, पार्ट है, इसका नाम है ओवरी। ये दो इन नंबर होता है, यही ओवरी एक सेल प्रोड्यूस करता है। अभी जरा ध्यान से पढ़ते हैं क्या क्या लिखा हुआ है, ठीक है, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट। सबसे पहले जो ओवरी के बारे में हम पढ़ रहे हैं, ये ध्यान से सुन लो। ओवरी जो होते हैं ओवल शेप के होते हैं, दो इन नंबर होते हैं, जो कि मैं तुम्हें ऑलरेडी बता चुका हूँ। प्रेजेंट होते हैं नियर द किडनी. ये जो होते हैं ये कहाँ पे होते हैं बच्चों, किडनी के पास होता है दोनों। फिर है कि ये काम करता है फीमेल सेक्स सेल, जिसको ओवा या एग हम बोलते हैं या ऊसाइट बोलते हैं, वो बनाने का काम करते हैं, ऊसाइट भी बोला जाता है, लिख लेना। ये सेक्स हार्मोन्स का भी प्रोडक्शन करते हैं, एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रॉन, ठीक है। ये इनके अंदर थाउजेंड्स ऑफ फॉलिकल होता है और ये बचपन से ही होता है, थाउजेंड्स ऑफ फॉलिकल होता है। फॉलिकल मतलब जो तुम्हें ये वाला छोटा छोटा यहाँ पे पार्ट दिख रहा है ऐसे ओवरी के अंदर, इसको हम फॉलिकल बोलेंगे। ऐसे थाउजेंड्स ऑफ फॉलिकल होता है। लेकिन ठीक है, every month an ovum is release alternately from the ovary. देखो ये ओवरी है, ये फॉलिकल जब डेवलप हो जाएंगे तो ये ओवम या एग या ऊसाइट, ठीक है, वो बनेंगे और ये यहां से रिलीज होकर के इस वाले पार्ट में इस जगह पे आएंगे। क्लियर है? तो ये हो गया सब कुछ ओवरी के बारे में, तुम्हें ये सब लिखना है डायग्राम बनाने के बाद। इसके बाद अगला देखो हमारा है ओविडक्ट। ओविडक्ट जिसको हम फेलोपियन ट्यूब भी बुलाते हैं, जरा अच्छे से समझते हैं। कलेक्ट करता है eggs from the ovary and takes ahead. Egg को कलेक्ट करता है, मतलब मान लो यहाँ पे जो भी एग डेवलप हुआ, ओवम डेवलप हुआ ओवरी के अंदर, उसको कलेक्ट करेगा और आगे लेकर के जाएगा। इसका काम ये है, दैट्स इट. और उसके बाद यहीं पे ना बहुत सारे हार्मोन्स भी मिलते हैं, Menstrual Cycle में डिटेल में पढ़ने वाले हैं। फिर बच्चों वजाइना के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। वजाइना क्या है, एक ओपनिंग है, ट्यूब ओपनिंग है, आ, मतलब एक ट्यूबुलर ओपनिंग है जिसमें से क्या होता है, स्पर्म अंदर जाता है, ठीक है, और बेबी बाहर आता है। अच्छा एक बात और, Female reproductive system के अंदर दो होल्स होते हैं, ये बात याद रखना, ठीक है। अगर तुम डिटेल में पढ़ोगे तो तुम्हें ये बात पता चलेगा। तो दैट्स इट. और बाकी मैं तुम्हें बता चुका हूं सर्विक्स क्या है बच्चों, सर्विक्स एक ओपनिंग है फॉर यूटेरस, ठीक है, और यूटेरस क्या है, वूम्ब है जहां पे बेबी डेवलप होता है। तुम्हें ये सारी चीजें लिख लेनी है। मूविंग फर्दर बच्चों, अब बात करते हैं कि बेबी डेवलप कैसे होता है रिप्रोडक्शन में। तो फॉर्मेशन ऑफ बेबी के बारे में बात करते हैं। तो बच्चों सीमेन क्या है, मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि जो स्पर्म है उसके साथ सिक्रेशन ग्लैंड्स का, इसको हम सीमेन कहते हैं। अब ये जो सीमेन है ये इजैकुलेट होता है, इजैकुलेट मतलब बाहर आता है पेनिस के थ्रू ड्यूरिंग कॉपुलेशन। कॉपुलेशन मतलब क्या होता है, सेक्सुअल इंटरकोर्स, ठीक है। तो इंटरकोर्स के टाइम में ये जो सीमेन है ये बाहर आता है पेनिस के अंदर से। अब ये जो सीमेन होगा ये ऑफकोर्स Female reproductive system के अंदर डिलीवर होगा और ये आगे का सफर अपना तय करेगा। तो यहाँ सर्विक्स के थ्रू ये वुम के पास जाएगा। तो sperm which in millions start their journey by the route of vagina, cervix, uterus, oviduct. समझाता हूं मैं। अब यहां से बच्चों, मैंने हालांकि तुम्हें एक स्पर्म का डायग्राम दिखाया है, लेकिन क्या यहां से एक ही स्पर्म निकलेगा? नहीं, यहां से मिलियंस ऑफ स्पर्म निकलेंगे, ठीक है। अब ये जो मिलियंस ऑफ स्पर्म निकले हैं ये वजाइना से होते हुए सर्विक्स के अंदर जाएंगे और सर्विक्स के बाद यूटेरस में जाएंगे। तो ये यूटेरस में आए और यहां से ये कहां जाएंगे, ओविडक्ट के पास जाएंगे। ओविडक्ट कौन सा वाला पार्ट है, ये वाला फेलोपियन ट्यूब को ही ओविडक्ट बोलते हैं। तो इस वाले पार्ट में ये जाएंगे। अब यहां पे जाने का जो मिलियंस ऑफ स्पर्म है उनमें से, मतलब बहुत सारे जो स्पर्म थे उनमें से मिलियंस मर जाएंगे, क्योंकि बहुत मिलियन जाएंगे ना, मान लो 10 मिलियन, 4 मिलियन, 3 मिलियन, इतने स्पर्म गए, तो उनमें से मिलियन स्पर्म मर जाएंगे। क्यों? Due to acidic condition of vagina. जो वजाइना होता है वो एसिडिक होता है। कारण क्या है उसके पीछे? लैक्टोबैसिली नाम का बैक्टीरिया होता है जो लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस करता है वजाइना के अंदर। अच्छा, उसके बाद बचे हुए जो हजारों हैं उनमें से काफी सारे मर जाएंगे due to the women's immune system. तो जो लड़की है उसके इम्यून सिस्टम के कारण बाकी मर जाएंगे, इसको फैगोसाइटोसिस कहता है। इसके पीछे का कारण क्या है बच्चों, कि जो Female reproductive system है उस पर जो स्पर्म गया वो एक्सटर्नल एजेंट है, वो बाहर का कुछ है, तो उनके अंदर के जो डब्ल्यूबीसी होंगे वो स्पर्म को खा जाएंगे, ठीक है, फैगोसाइटोसिस कहते हैं इसको। अब बचे हुए जो है many of them will lose their energy and die. तो जो स्पर्म के अंदर फ्रुक्टोज होता है जो उसको एनर्जी प्रोड्यूस प्रोवाइड करता है वो खत्म हो जाएगा काफी सारे स्पर्म का और वो भी मर जाएंगे। तो बचे हुए थोड़े बहुत, half enter the wrong, wrong oviduct, only a few will reach to the right oviduct. तो मान लो कि यहाँ पे कुछ जो है यहां से आए और वो इधर चले जाएंगे जबकि उसको जाना इधर था, तो गलत दिशा में चले जाएंगे और कुछ ही हैं जो पहुंच पाएंगे और उनमें से शायद एक ही होगा जो अंदर जाएगा, और एक जो अंदर जाएगा वो फर्टिलाइज करेगा और उसके बाद फर्टिलाइजेशन होगा, बाकी जो बच जाएंगे वो अपने आप खत्म हो जाएंगे, ठीक है। तो only one sperm manages to penetrate the egg and fertilization occurs in the oviduct. तो खाली एक स्पर्म अंदर जा पाता, फर्टिलाइजेशन किस जगह पे होता है, ओविडक्ट के अंदर होता है। प्लीज याद रखना, ओवम के अंदर नहीं होता है। ओविडक्ट मतलब ये वाला पार्ट है, ठीक है, ओविडक्ट के अंदर होता है। 23 क्रोमोसोम फ्रॉम द मेल, जो कि हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, and female will fuse for fertilization. तो मेल के अंदर के 23 क्रोमोसोम है, फीमेल के अंदर 23, दोनों फ्यूज करेंगे और एक डिप्लॉइड सेल बनाएंगे जिसमें 46 क्रोमोसोम होगा, जिसको हम लोग जाइगोट बोलते हैं।
ठीक है। अब बच्चों देखो यहाँ पे क्या होगा, this result in formation of zygote, इससे जाइगोट बनेगा and it's the first cell of the baby. ये जो जाइगोट होता है ये पहला सेल होगा एक बेबी का, ठीक है। अब the zygote will formed after fertilization in the oviduct undergoes repeated mitotic division and form a ball of cell called as embryo. अब ये जो जाइगोट बना है ये रिपीटेटिव माइटोटिक डिवीजन करेगा, इसका मतलब बहुत सारा माइटोसिस होगा, जिससे सेल डिवीजन हो रहा है, बहुत सारे सेल बनेंगे, एक सेल से बहुत सारे सेल बनेंगे, एक बॉल लाइक स्ट्रक्चर बन जाएगा सेल का, और इसको हम लोग एम्ब्रियो कहते हैं। स्टूडेंट उसके बाद क्या होगा, meanwhile it is push towards the uterus. अब ये जो यहाँ पे था मान लो, या फिर लेट्स से कि यहाँ पे था, ये धीरे धीरे पुश होगा किस तरफ के, यूटेरस की तरफ। ये वाला पार्ट को यूटेरस बोलते हैं, ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं मैं आपको, ठीक है। And further development takes place, और यहाँ पे फर्दर Development टेक्स प्लेस करेगा इस वाले जगह पे जिसको बोलते हैं इंडोमेटेरियम। इसके बारे में Menstrual Cycle में पढ़ने वाले हैं। इस प्रोसेस को हम इम्प्लांटेशन कहते हैं, जब बेबी इंडोमेटेरियम के वॉल पे आ जाता है यूटेरस के पास, और यहाँ पे Development होना स्टार्ट होता है एम्ब्रियो का। ये बेबी नहीं है, एम्ब्रियो का Development होता है बेबी में। बच्चों अब मान लो कि एक बेबी बढ़ रहा है, तो एक बेबी जो बढ़ता है तो एक सैक लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसमें वो बढ़ रहा होता है, और इसका नाम होता है एमनियोटिक सैक। अब इस एमनियोटिक सैक के अंदर थोड़ा सा लिक्विड होता है, जिस लिक्विड का नाम है फ्लूइड होता है, एमनियोटिक फ्लूइड, और बच्चा इसमें तैर रहा होता है, मतलब बच्चा इसमें धीरे धीरे घूम रहा होता है, ठीक है। बच्चा ये जो एक स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये स्ट्रक्चर जो है, ठीक है, इस स्ट्रक्चर को बोला जाता है प्लेसेंटा। इस प्लेसेंटा में से एक पाइप निकल रहा है जिसको बोला जाता है अम्बिलिकल कॉर्ड, और ये अम्बिलिकल कॉर्ड जो होता है बच्चे के नेवल के पास जाता है, नाभि के पास, पेट के पास आपके छोटा सा होल होगा वहां पे कनेक्ट होता है। अब इसके अंदर आर्टरीज, वेन्स और ब्लड वेसल्स होते हैं जो बच्चे को न्यूट्रिएंट्स देते हैं और वेस्ट मटेरियल को बाहर निकालते हैं, ठीक है। तो बच्चे को मत, माताश्री से, जो मम्मी से जो एनर्जी मिलता है वो प्लेसेंटा के थ्रू मिलता है। Is it clear to everyone? Moving further बच्चों, अब मान लो बच्चा बड़ा होगा, ठीक है, एम्ब्रियोनिक Development होगा and it is completed approximately within the nine month after the fertilization. Fertilization होने का नौ महीने के अंदर बच्चा डेवलप हो जाएगा। बेबी का जो हेड होगा वो सर्विक्स की तरफ मुड़ जाएगा, सर वजाइना थोड़ी सी स्ट्रेच होने लगती है, ठीक है। Uterus muscle contract and relax, uterus muscle contract and relax होने लगता है, जिससे मां के पेट में दर्द होता है, पता चलता है कि बच्चा पैदा होने वाला है। लेबर पेन होता है, जो बच्चा पैदा करने के टाइम जो पेन होता है, ठीक है, उसको लेबर पेन बोला जाता है। और बच्चा जब बाहर निकलेगा होता हुआ बाहर निकलेगा, सर बच्चे का पहले बाहर निकलता है, ठीक है, और बच्चा रोता है, ठीक है। तो this is all the thing जो आपको लिखना है, जो भी आपको नोट्स में लिखना है, मैंने यहाँ पे लिखा है, सब चीज को आपको एक एक लाइन में लिखना है, हर एक चीज को मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ। बच्चों अब जो बच्चा हो रहा है वो एक लड़का होगा या लड़की होगा इंसानों में, वो कैसे डिसाइड होगा? तो सेक्स डिटर्मिनेशन उस टॉपिक का नाम है। तो ध्यान से सुनो, जो मेल होता है ये आपको नाइन्थ में पढ़ाया हुआ है, और जो फीमेल होती है, ठीक है, तो मेल के अंदर जो सेक्स क्रोमोसोम होता है वो एक्स और वाई होता है, लास्ट का ट्वेंटी थर्ड पेयर, और फीमेल के अंदर एक्स एक्स होती है। अब मान लो कि मेल क्या डिनोट कर सकता है, मेल अगर एक एक्स डिनोट करेगा और फीमेल की तरफ से अगर आने का चांस क्या है, एक्स ही का चांस है। फीमेल क्या दे सकती है बच्चों, female can always give X. तो यहाँ पे ये जो है वो फीमेल के जैसा दिख रहा है, तो यहाँ पे एक फीमेल चाइल्ड होगा।
ठीक है। मान लो कि मेल ने बोला कि मैं एक काम करता हूं, मैं वाई दूंगा, ठीक है। फीमेल के पास दोनों में से एक ही चॉइस है, एक्स ही है, तो वहां पे एक्स ही आएगा, मतलब मैं इसको थोड़ा अच्छे से लिख देता हूं तो एक्स वाई हो जाएगा। Now this is a male child, ठीक है। तो आइदर मेल और आइदर फीमेल, ये डिपेंड करता है मेल के ऊपर कि उसने क्या डिनोट, डोनेट किया है, ठीक है। और चांसेस होता है फिफ्टी फिफ्टी परसेंट, ठीक है, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट होता है। तो इस तरीके से सेक्स डिटर्मिनेशन होता है। अगर मेल ने एक्स दिया है तो फीमेल, और अगर मेल ने वाई दिया है तो male child, boy child. Simple सा टॉपिक है। मेंस्ट्रुएशन साइकिल के बारे में बात करने वाले हैं हम, ये हमारा अगला टॉपिक है। Menstrual Cycle, फीमेल के अंदर जो प्यूबर्टी होते हैं, जो भी चेंजेस होता है, उसका एक प्रूफ है, वो मार्क किया जाता है बाय Menstrual Cycle. ये जो Menstrual Cycle है, इसमें जो ये साइकिल वर्ड है, इससे आपको समझना है कि ये कुछ डेज तक चलेगा और फिर से खुद को रिपीट करेगा। तो ये 28 टू 30 डेज का होता है। जब ये स्टार्ट होता है at the age of 10 to 14, तो इसको मेनार्क कहा जाता है, और ये एंड हो जाता है अप्रोक्सीमेटली 45 इयर्स तक या थोड़ा 19-20, तो इसको मेनोपॉज कहा जाता है। मूविंग फर्दर स्टूडेंट्स, ये एक नेचुरल प्रोसेस है जिसको चार हार्मोन्स कंट्रोल करती है। फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, जिसको अब आगे से हम एफएसएच बुलाएंगे, ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन जिसको हम एलएच बुलाएंगे, ये दोनों हार्मोन हमारा ब्रेन, पिट्यूटरी ग्लैंड और ऊपर एक और ग्लैंड है, ठीक है, वो प्रोड्यूस करता है। फिर देखो एस्ट्रोजन, ठीक है, यहाँ पे ये गलती से आ गया तो इग्नोर कर देना, ठीक है, मैं इसको काट देता हूँ, ठीक है, यहीं से कॉपी हो चुका है। तो एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रॉन जो Female reproductive system में ही प्रोड्यूस होता है। 28 डेज का साइकिल है। थोड़ा सा Female reproductive system को देखते हैं। वजाइना होता है, यहाँ पे सर्विक्स होता है, उसके बाद यहाँ पे जो वॉल है इसको हम एंडोमेट्रियम बोलते हैं, यहाँ पे यूटेरस है, वूम जहाँ पे बच्चा डेवलप होता है, इस चीज को ओवरी कहा जाता है, और यहाँ पे जो ये ओविडक्ट है या फिर इसको फैलोपियन ट्यूब कहा जाता है, हमें ऑलरेडी पता है। बच्चों स्टार्टिंग मैंने क्या बोला, 28 टू 30 डेज होगा, तो हम मान के चलते हैं 28 डेज होगा। पहले पांच दिन तक क्या होगा, endometrium wall will break down and loss of blood will happen. तो ये जो एंडोमेट्रियम का वॉल है बालकों, ठीक है, ये वाला, ये ब्रेकडाउन होगा। तो इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर वेन्स, कैपिलरीज, आर्टरीज होते हैं, ठीक है। तो ये जब ब्रेकडाउन होगा बच्चों, ठीक है, इसके अंदर ब्लड वेसल्स है सिंपली ये समझ लो, तो ये ब्रेकडाउन होगा तो ब्लड वेसल्स भी टूटेगा, तो ब्लड बाहर निकलेगा, और वो इसके साथ साथ ये टूटने के साथ साथ क्या होगा, ब्लड बाहर निकलेगा, लॉस ऑफ ब्लड होगा स्टार्टिंग के फाइव डेज, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, मान लो कि ये पांच दिन हो गए, फिर यहां पे देख रहे हो तुम एक ग्लैंड है जिसका नाम है पिट्यूटरी ग्लैंड, जो कि एफएसएच प्रोड्यूस करता है। एफएसएच क्या था हमारा, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। और ये मैंने ले लिया एक ओविडक्ट, और यहाँ पे क्या है, हमने देख रहे हैं, हम एक ओवम में देख रहे हैं सिंपली, यहाँ पे क्या था देखो, ये ओवरी है, ठीक है, तो हम यहाँ पे एक ओविडक्ट और यहाँ पे एक साइड के ओवरी को देख रहे हैं, दूसरे साइड में भी तुम इमेजिन कर सकते हो कि अल्टरनेट होता है तो ऐसे होगा। तो pituitary gland releases FSH and one of the several follicle starts to develop. देखो बच्चों, ये जो पिट्यूटरी ग्लैंड है वो एफएसएच रिलीज करेगा और ये एफएसएच क्या होगा, यहाँ पे जाएगा, ठीक है, यहाँ पे जाएगा। मान लो कि ये जो ब्लू कलर से मैंने दिखाया है ये एफएसएच है। अब इस एफएसएच के कारण जो यहाँ पे फॉलिकल्स है बच्चों ये, ठीक है, ये जो फॉलिकल्स है ये डेवलप होने लगेंगे। अब ये फॉलिकल के अंदर होता है एक, तो बहुत सारे फॉलिकल में से कोई एक फॉलिकल होगा जो डेवलप करना स्टार्ट कर देगा due to this FSH which is released by pituitary gland. The developing follicle produces estrogen. अब ये जो डेवलपिंग फॉलिकल है ये अपने आसपास एक हार्मोन प्रोड्यूस करेगा जिसका नाम है oestrogen. Endometrium of the uterus starts to regenerate. अब ये एस्ट्रोजन यहां से ट्रेवल करके ऐसे जाएगा और यहाँ पे जो ये है ना बच्चों, मान के चलो ये भी क्या होने लगेगा, डेवलप होने लगेगा। जो एक स्टार्टिंग के पांच दिनों में टूटा था वो फिर डेवलप होने लगेगा। जरा सा टेक्स्ट बुक के डायग्राम को समझते हैं। तो यहाँ पे देखो क्या लिखा है सबसे पहले बच्चों, यहाँ पे तुम अगर तुम यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो एक टाइमलाइन है, ये टाइमलाइन वन से स्टार्ट हो रहा है और ट्वेंटी एट पे एंड हो रहा है। अब तुम्हें मेरे पीछे नहीं दिखेगा तो मैं थोड़ा साइड हो जाता हूँ, ठीक है। वन से स्टार्ट हो रहा है और ये कहाँ पे एंड हो रहा है बच्चों, कैन you see, यहाँ पे ट्वेंटी एट पे एंड हो रहा है डबल लाइन से, और फिर कंटिन्यू हो रहा है। मतलब ये साइकिल जो होगा ये ट्वेंटी एट डे का होगा, ठीक है। अभी हम यहाँ पे आ जाते हैं और आपको बताते हैं। अब देखिए यहाँ पे ये टाइम है, यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि स्टार्टिंग के पांच दिनों तक, देख रहे हो तुम, ये जो डार्क कलर है इससे क्या बोला जा रहा है कि ये जो है ना ये एंडोमेट्रियम का वॉल टूटेगा, जो हमने बोला था ब्लड लॉस होगा और ये टूटेगा, तो स्टार्टिंग के पांच दिनों तक यही बोला जा रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब देखो पीरियड्स ऑफ मेंस्ट्रुएशन हो गया। अब उसके बाद क्या हो रहा है, ये डेवलप होना स्टार्ट हो रहा है, तो ये एक फॉलिकल डेवलप होने लगा। मान लो यहां से क्या हुआ, पिट्यूटरी ग्लैंड ने रिलीज किया एफएसएच, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, यहाँ पे लिखा हुआ है, तुम देख सकते हो तुम्हारे टेक्स्ट बुक में। और ये फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन के कारण यहाँ पे बहुत सारे जो थे उनमें से एक क्या हुआ, डेवलप होने लगा और वो एस्ट्रोजन रिलीज करेगा। उस एस्ट्रोजन के कारण ये जो वॉल है, अब तुम देख सकते हो ये क्या हो रहा है, धीरे धीरे डेवलप हो रहा है, ये वॉल डेवलप हो रहा है। तो यहां तक क्लियर है। अब देखो अगला, developing follicle will complete its development. अब ये जो डेवलपिंग फॉलिकल है ये अपना Development कंप्लीट करेगा, ठीक है। मान लो ये इसने अपना Development कंप्लीट किया, फॉलिकल ब्रस्ट, ये जो फॉलिकल है वो फूट गया, ठीक है, under the effect of LH. तो एलएच क्या है बच्चे, ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन। तो एलएच के कारण ये जो डेवलपिंग फॉलिकल था वो फूटा और यहां से एग रिलीज हो गया हमारा, ठीक है, हमारा एग यहां से रिलीज हो चुका है। एग बोलो, ओवम बोलो, oocyte बोलो, जो भी है वो रिलीज हो चुका है। This happens on fourteenth day. तो ये जो ये रिलीज हुआ ना, ये कब होता है बच्चों, ये फोर्टीन्थ डे पे होता है और इसको हम लोग ओव्यूलेशन कहते हैं। तो मान लो कि यहाँ पे अगर तुम देखोगे तो ये डेवलप हो रहा था, हो रहा था और इसके अंदर एग था और ये फूट गया। फूटा क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक एलएच नाम का हार्मोन है जिसके इफेक्ट में ये फूटा और इसको हम लोग ओव्यूलेशन कहते हैं। डायग्राम में तुम देख के समझ सकते हो, ठीक है। मैं अब यहाँ से नीचे की तरफ आ जाता हूँ।
ठीक है, और इसके कारण एग रिलीज हो रहा है। ओके, एग यहाँ पे रिलीज हो गया, यहां तक क्लियर है। अब बच्चों remaining tissue burst follicle will transform into corpus luteum, मैं बताता हूं, ठीक है। और corpus luteum will start producing progesterone, Progesterone will act on the endometrium and it activates the glands of endometrium. Endometrium glands secrete their secretion and this is ready for implantation of embryo. बच्चों मान लो कि यहां पे जो ये टूट गया है, ठीक है, जो फॉलिकल फूटा है उसका जो ये रिमेनिंग वाला पार्ट है ये क्या बनाने लगेगा, ये बन जाएगा कॉर्पस ल्यूटियम, ये कन्वर्ट हो जाएगा कॉर्पस ल्यूटियम में। और ये जो कॉर्पस ल्यूटियम है ये अपने आसपास कुछ हार्मोन्स रिलीज करेगा और इस हार्मोन का नाम है बच्चों प्रोजेस्ट्रॉन। ये प्रोजेस्ट्रॉन यहां पे एंडोमेट्रियम के वॉल पे ट्रैवल करके आएगा ऐसे, और यहां पे इसको ये डेवलप करना स्टार्ट कर देगा और ये रेडी करेगा इनडायरेक्टली इसको कि ये जो एग है अगर स्पर्म कहीं से आ जाता है, ठीक है, और स्पर्म अगर इसको फर्टिलाइज कर देता है तो इस एग का यहाँ पे इंप्लांटेशन हो सके, इसलिए इसको रेडी करेगा। तो यहाँ पे तुम देख सकते हो, यहाँ पे दिखाया कि ये जो तुम्हारा ओव्यूलेशन हुआ उसके बाद यहाँ पे ये क्या बन चुका है, देख रहे हो तुम, यहाँ पे क्या बन गया, कॉर्पस ल्यूटियम बन गया। और ये कॉर्पस ल्यूटियम यहाँ पे क्या रिलीज कर रहा है, प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज कर रहा है, जिसके कारण ये वॉल रेडी हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे सिक्रेशन के कारण वॉल रेडी हो रहा है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं ट्वेल्थ वाला step. If the egg is not fertilized within 24 hours of the ovulation, तो जो ओव्यूलेशन हुआ था वो फूटा था, ठीक है, और ये जो एग है अगर ये 24 घंटे के अंदर फर्टिलाइज नहीं हो पाता है, ठीक है, तो कॉर्पस ल्यूटियम बिकम्स इनएक्टिव। तो वो जो, जो कॉर्पस ल्यूटियम था येलो कलर का, मान लो ये इनएक्टिव हो गया, मैंने व्हाइट कलर से दिखाया, तो वो इनएक्टिव हो जाएगा and transforms into corpus albicans, वो कॉर्पस एल्बिकन्स बन जाएगा। Secretion of oestrogen and progesterone completely stop. तो यहाँ पे जो ये प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज हो रहा था और जो एस्ट्रोजन रिलीज हो रहा था वो कंप्लीटली रुक जाएगा, मतलब ये जो वॉल जिसके कारण बन रहा था, जिसको न्यूट्रिशन मिल रहा था, वो कंप्लीटली रुक जाएगा। Endometrium starts to break and it will accompanied with the continuous bleeding, ठीक है, ये ब्लीडिंग की स्पेलिंग मैंने गलत लिखी है तो प्लीज इसको करेक्ट कर, करेक्ट कर देना, ठीक है, okay. This is called as periods menstruation. तो अब यहाँ पे क्या होगा बेसिकली, मान लो कि अगर यहाँ पे ये नहीं हो रहा तो ये कन्वर्ट हो जाएगा कॉर्पस एल्बिकन्स में। अब कॉर्पस एल्बिकन्स में होने के बाद प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन का सिक्रेशन रुक जाएगा और ये जो वॉल था ये फिर से क्या हो जाएगा, टूटने लगेगा और नया मेंस्ट्रुएशन शुरू हो जाएगा, फिर से पीरियड शुरू हो जाएगा, मतलब वो साइकिल रिपीट करने लगेगा, फिर से ये टूटने लगेगा, एक से पांच दिन फिर से टूटेगा और फिर से सेम स्टेप रिपीट होने वाला है। अब बच्चों यहाँ पे देखो, मान लेते हैं केस इमेजिन करते हैं जहां पे क्या हुआ कि एग फर्टिलाइज हो गया, स्पर्म कहीं से आ गया। If the egg is fertilized, the implantation of embryo takes place and this cycle stops temporarily. अगर एग फर्टिलाइज हो गया तो इम्प्लांटेशन होता है, बच्चा डेवलप होने लगता है और ये जो साइकिल है पीरियड्स का ये रुक जाता है। तो पीरियड्स का रुक जाना एक सबूत है कि लड़की प्रेग्नेंट है। नॉट इन एवरी केस, कभी कभी वीकनेस के कारण भी होता है, बट इट्स अ प्रूफ, ठीक है।
Till breast feeding no periods will take place. तो जब तक माँ अपने बेटे को, बच्चे को दूध पिला रही है बेटी को, ठीक है, तब तक क्या होगा कि मेंस्ट्रुएशन साइकिल स्टार्ट नहीं होगा। That's it. अब देखो ये जो Menstrual Cycle है ये एक नेचुरल प्रोसेस है गर्ल के लिए, और उसमें ना एक लड़की बहुत ज्यादा पेन महसूस करती है, वो बहुत ज्यादा पेन के थ्रू जाती है ड्यूरिंग हर पीरियड्स, और बहुत ज्यादा हाई पॉसिबिलिटी होता है इन्फेक्शन का एंड ओवरऑल पीरियड के टाइम में। तो ये बहुत जरूरी है कि लड़की अपना ओवरऑल हेल्थ का ध्यान रखे, सैनिटरी पैड्स वगैरह का इस्तेमाल करे, ठीक है। Due to this reason there is need of rest along with personal hygiene and cleanliness. तो रेस्ट के साथ साथ पर्सनल हाइजीन की भी काफी जरूरत है इस टाइम में। और हाँ, मूड स्विंग्स भी होते हैं, तो मेक श्योर करना है हमें कि हमें भी ध्यान रखना है अपनी मम्मी, बहन, ठीक है, भविष्य में अपनी वाइफ, सबका हमें भी इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। अब बच्चों Reproductive Health नाम का एक टॉपिक है, मगर आई एम रियली सॉरी मेरे से गलती हो गई, मैंने पूरा नोट्स बनाया लेकिन मैंने ये वाला टॉपिक डालना भूल गया, रिप्रोडक्शन इन मॉडर्न टेक्नोलॉजी, इसका मैं पीपीटी बनाना भूल गया, ठीक है। और मेरे कुछ हेल्थ इश्यूज है थोड़े से, और भी तीन चार चीजें इश्यूज चल रही हैं जिसके कारण नहीं कर पा रहा हूं मैं, ठीक है। तो अब मैं ये नहीं बोलूंगा कि ये तुम लोग खुद पढ़ लेना, मैं तुम्हें ये टेक्स्ट बुक से एक एक चीज एक्सप्लेन कर देता हूँ, हर एक चीज का मतलब मैं बता देता हूँ, ये वाला पेज और यहाँ तक का जो है टेक्स्ट बुक से मैं तुम्हें एक्सप्लेन कर देता हूँ, और फिर हम Reproductive Health जो मैंने नोट्स बनाया उससे समझा देता हूँ, ठीक है। तो जरा ध्यान से देखो क्या है यहाँ पे लिखा हुआ, reproduction in modern technology, and I am really sorry for the same. ये चैप्टर का मैं फिर से एक वीडियो बनाऊंगा और, और बेटर तरीके से डालूंगा, ठीक है। Many couples can not have children due to various reason. बहुत सारे ऐसे कपल्स होते हैं जिनके बच्चे पैदा नहीं कर पाते। In this case women irregularity of menstruation cycle, लड़कियों में Menstrual Cycle की इरेगुलरिटी है उसके कारण हो सकता है। Difficulty in oocyte production, oocyte के प्रोडक्शन में दिक्कत हो सकता है। ऑब्स्टेकल इन ओविडक्ट, ओविडक्ट में ऐसे एग आ नहीं पा रहा है। डिफिकल्टी इन इंप्लांटेशन, इंप्लांटेशन नहीं हो पा रहा है, ठीक है। In uterus, many other reason are responsible for the same. Absence of, अब देखो बहुत सारे रीजन हो सकते हैं फीमेल में जो हमने पढ़ लिया, लेकिन absence of sperm in semen, slow movement of sperm, abnormalities in the sperm, that the reason in case of male. तो मेल्स के अंदर भी कारण हो सकते हैं, जैसे कि स्पर्म की कमी है सीमेन के अंदर, ठीक है। जो स्पर्म है बच्चों वो स्लो मूवमेंट कर रहा है, कुछ नॉर्मल नहीं है, कुछ दिक्कत है स्पर्म के अंदर, ठीक है। तो ऐसे केस में आ, बहुत डिफिकल्ट हो जाता है कि एक चाइल्ड को रिप्रोड्यूस करा जाए। बट आजकल के मॉडर्न टेक्नोलॉजीज के हिसाब से मेडिकल साइंस इतना डेवलप हो चुका है कि आईवीएफ, सरोगेसी, स्पर्म बैंक, ये सब हेल्प कर सकता है एक चाइल्डलेस कपल को चाइल्ड प्रोड्यूस करने में। सबसे पहले हम बात करते हैं आईवीएफ। आईवीएफ है in vitro fertilization. In this technique fertilization is brought about by test tube. इसमें क्या होता है, फर्टिलाइजेशन जो होता है ना वो एक टेस्ट ट्यूब के अंदर होता है। मतलब मान लो एक टेस्ट ट्यूब, इसको टेस्ट ट्यूब बेबी बोला जाता है, मतलब लिटरली एक टेस्ट ट्यूब के अंदर नहीं हो रहा है। बट यहाँ पे देखो, the embryo is formed and implanted in the uterus of mother in appropriate time. IVF technique is used in having child in case of the childless couples who have problems like less sperm count, obstacle in oviduct, etc. जरा समझते हैं इस लाइन को, ठीक है, क्या बोला जा रहा है।
Test tube and embryo is formed and implanted in the uterus of women at appropriate time. तो अब अगर कोई वुमेन है जो डेवलप नहीं कर पा रही है, ठीक है, यूटेरस के अंदर, मतलब मान लो कि फर्टिलाइजेशन हो नहीं पा रहा सही से, ठीक, तो उस केस में क्या होगा, टेस्ट ट्यूब बेबी में एक लैब के अंदर एक ऐसा कंडीशन बनाया जाएगा जहाँ पे फीमेल में से एग निकाला जाएगा इस तरीके से नीडल से, ठीक है, और जो मेल है उसका स्पर्म लेकर के एक कंडीशन के अंदर डेवलप किया जाएगा, ठीक है, जो एम्ब्रियो उसको डेवलप किया जाएगा, बाद में मदर के यूटेरस में उसको इम्प्लांट कर दिया जाएगा और बाद में बच्चा हो जाएगा। इसको बोलते हैं आईवीएफ, इसका फुल फॉर्म पूछा जा सकता है। अब देखो सरोगेसी, अब यहाँ पे क्या होता है कि कुछ कुछ केसेस में some women have problems in implantation of embryo in the uterus, uterus में इंप्लांटेशन में दिक्कत आता है, तो ऐसे केस में जो वुमेन है वो मॉडर्न रेडीमेड टेक्निक का इस्तेमाल कर सकते हैं जिसका नाम है सरोगेसी। इस टेक्निक में क्या होता है, oocyte कलेक्ट किया जाता है ovary of a woman having problem in implantation of the uterus. तो इंप्लांटेशन में दिक्कत आ रहा है, मान लो कि ये औरत है जिसके इंप्लांटेशन में दिक्कत आ रहा है, तो इसका ओवरी कलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। The oocyte is fertilized in test tube with the help of sperms collected from her husband. तो इसके हस्बैंड से जो स्पर्म कलेक्ट किया गया है, ठीक है, उसी से आईवीएफ का इस्तेमाल करके सेम एम्ब्रियो डेवलप किया जाएगा, ठीक है, और ये जो एम्ब्रियो है वो किसी और औरत के अंदर इंप्लांट किया जाएगा और वो बच्चा पैदा करेगी और इनको दे देगी। अब ये जो है उसको बोला जाता है सरोगेट मदर, जो बच्चा पैदा करती है और जिसको दे देती है वो मदर है। क्लियर है, ये है सरोगेसी। और स्पर्म बैंक और सीमेन बैंक का कैसा सीन है, जैसे ब्लड बैंक होता है वो ऐसे कुछ ऐसे भी कपल्स हैं जिनका जो मेल है वो उनका स्पर्म में कोई दिक्कत है, ठीक है, स्पर्म काउंट कम है या फिर स्पर्म की मोबिलिटी कम है, तो ऐसे केस में स्पर्म बैंक होता है जिसमें स्पर्म होता है जमा, ठीक है, इसको प्रिजर्व करके रखा जाता है, तो जब भी किसी को ऐसी जरूरत होती है तो वो जाके वहाँ से स्पर्म ले सकते हैं और उस स्पर्म से क्या कर सकते हैं, अपने रिप्रोडक्शन में आईवीएफ वगैरह का इस्तेमाल करके रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। अब जो आइडेंटिटी होती है जो डोनर की, उसको स्ट्रिक्टली सीक्रेट रखा जाता है एज पर द लॉ, इतना ही लिखा है। अब बात करते हैं ट्विंस के बारे में, जो कि एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो ध्यान से देखो। ट्विंस में क्या है, two embryos develop simultaneously in the same uterus and thus two offsprings are delivered simultaneously. Such offsprings are called as twins. Many couples have twins. There are two main types of twins as monozygotic and dizygotic twins. अभी कभी कभी क्या होता है कि दो एम्ब्रियो साथ में डेवलप हो जाता है, ठीक है, अब दो एम्ब्रियो साथ में डेवलप होगा तो दो बच्चा भी होगा, अगर दो बच्चा होगा तो हम उसको ट्विंस कहते हैं। दो प्रकार के ट्विंस होते हैं, एक होता है मोनोजाइगोटिक ट्विंस और एक होता है डाइजाइगोटिक ट्विंस। दोनों को अच्छे से समझते हैं। Monozygotic twins are formed by single embryo. एक सिंगल एम्ब्रियो था मान लो, वो डिवाइड हो गया, ठीक है। During the early period embryonic development आठ दिन के अंदर जाइगोट क्या हो सकता है, वो डिवाइड हो सकता है दो ग्रुप्स में, तो दो हो गया, एक था वो डिवाइड हो गया ऐसे दो बन गया, तो इसको मोनोजाइगोटिक बोलेंगे। अब ये कंप्लीटली सेपरेट हो गया तो ठीक है, अगर कंप्लीटली सेपरेट नहीं होगा तो दो बच्चे जुड़े हुए पैदा होंगे। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, those two groups develop as separate embryos and thus monozygotic twins are formed. Such twins are genetically exactly similar, क्योंकि वो सेम एम्ब्रियोज है तो एग्जैक्टली सेम दिखेंगे एक दूसरे से। Due to this such twins are exactly similar in their appearance, their gender is also same.
जेंडर भी सेम होगा। Both will be either boy और अ गर्ल, दोनों गर्ल या बॉय हो सकते हैं, ठीक है। In case of monozygotic twins, if embryonic cells divide into two groups 8 days after zygote formation, there is a high possibility of formation of co-joint twins. अगर मान लो कि 8 दिन के बाद ही अगर थोड़ा सेपरेट हो रहा है, ठीक है, या फिर सेपरेट नहीं हो पा रहा है अच्छे से, तो क्या होगा, को जॉइंट ट्विन हो सकता है, जुड़े हुए बच्चे पैदा होंगे, ठीक है। इसको सिस्मी ट्विंस भी बोला जाता है। Such twins are born with some, uh, some parts of the body joined to each other. Such organs are common in such twins. मतलब दो हाथ के जगह पे मान लो दोनों का एक ही, इधर एक हाथ है, इधर एक हाथ है और हाथ ज्वाइंट है, या फिर सर ज्वाइन हो सकता है, या फिर कमर ज्वाइन हो सकता है, या फिर पैर ज्वाइंट हो सकता है, ठीक है। तुम सिंपली ये चीज सर्च कर लेना इंटरनेट पे, तुम्हें मिल जाएगा बहुत सारा photo. Occasionally two oocytes are released from the ovary of a woman and both oocytes are fertilized by two separate sperm and two zygotes are formed. Two embryos are formed and two zygotes, and both these embryos are separately implanted in the uterus, and thus dizygotic, uh, dizygotic twins are delivered after complete development. Such twins are genetically different and may be different by gender. अब ये सब मोनोजाइगोटिक का था ऊपर का। डाइजाइगोटिक में क्या होता है, दो, दो क्या होगा, यहाँ पे दो oocyte रिलीज होंगे, दोनों को दो अलग स्पर्म फर्टिलाइज करेंगे, दो अलग बच्चे डेवलप होंगे और दोनों अलग से पैदा, मतलब दोनों पैदा होंगे लेकिन दोनों एक दूसरे से कंप्लीटली अलग होंगे। दो अलग जाइगोट फॉर्म हुआ है, एक ही जाइगोट डिवाइड नहीं हुआ, दो अलग जाइगोट फॉर्म हुआ है, तो डाइजाइगोटिक। अब ऐसे में इनका जेंडर भी सेम हो सकता है या फिर जेंडर अलग भी हो सकता है, ठीक है, और एक दूसरे से सेम भी हो सकते हैं, एक दूसरे से थोड़े अलग भी हो सकते हैं। तो this was all about this things, तो इसको भी एक बार पढ़ लेना। अभी हम सीधे आ जाते हैं हमारे फिर से वही टॉपिक पे, Reproductive Health, आगे हम कंटिन्यू करते हैं। अब Reproductive Health मतलब क्या होता है, एक state of complete physical, mental and social wellbeing. Physical मतलब फिजिकली फिट है, मेंटली भी शांत है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, और सोशली भी ठीक है, ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं Reproductive Health, ठीक, ठीक है। अब क्या होता है ना कि लैक ऑफ अवेयरनेस के कारण indifference towards reproductive health of women, तो वुमेन को देखने का जो नजरिया है वो बहुत अलग है लोगों का, ठीक है। जिसके पीछे का रीजन क्या है, इलिटरेसी है, कुछ सोशल कस्टम्स है, कुछ ट्रेडिशन है, और शाइनेस की वुमेन पहले बाहर नहीं निकलती थी, बट अब तो नहीं है, वुमेन अब लड़कियाँ अब लड़कों के साथ कदम पे कदम मिला के चल रही हैं, ठीक है। तो Female reproductive system के तरफ या फिर जो फीमेल की तरफ है Reproductive Health से लेकर के लोगों का बहुत ही ज्यादा इनडिफरेंस है, जो कि नहीं होना चाहिए। अब दोनों ही मेल एंड फीमेल दोनों के लिए जरूरी है कि अपने जेनिटल्स को टाइम टू टाइम क्लीन करते रहें Reproductive Health को मेंटेन करने के लिए, मेल और फीमेल दोनों के लिए। फीमेल के लिए और ज्यादा स्पेशली जरूरी है क्योंकि उन पीरियड्स होता है उनको, तो इस टाइम में, और मेल के लिए भी जरूरी है, ऐसा नहीं कि तुम यार तुम भी अपना ध्यान रखो, ठीक है। अब देखो अगर सही से सब कुछ नहीं रहा तो there are possibilities of STD. STD मतलब क्या होता है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीजेस। हम दो चीजों के बारे में पढ़ेंगे, सिफिलिस और गोनोरिया। बहुत ही सिंपल सा है। देखो सिफिलिस के ये, ये तुम्हारा जो जंतु है वो ये है, ठीक है, और गोनोरिया के पीछे का जो जंतु है वो ये है। बट अभी सिफिलिस की बात करते हैं। यहाँ पे क्या होता है, पैचेस हो जाता है सिम्टम इंक्लूडिंग द जेनाइटल्स। तुम्हारे बॉडी पे पैचेस दिखेंगे, तुम सिंपली ये सर्च कर सकते हो सिफिलिस के सिम्टम्स क्या है। तो पैचेस दिखेंगे तुम्हारे जेनाइटल्स पे भी दिखेंगे, रैश ऑन बॉडी, बॉडी पे ऐसा रैश जैसा दिखेगा, सूजन हो सकता है जॉइंट पे, हेयर लॉस हो सकता है, फीवर भी हो सकता है, ठीक है। अगर गोनोरिया की बात करें तो सिम्टम्स क्या है, painful and burning sensation on urination. Urination जब तुम सुसु कर रहे होगे तो पेनफुल और बर्निंग, तुम्हें बर्निंग अंदर से जलन होगा। Oozing of pus through penis और वजाइना, तो वजाइना या पेनिस से मेल या फीमेल के हिसाब से, ठीक है, पस निकलेगा, जैसे फोड़ी वोड़ी हो जाता है तो कैसा पस निकलता है वैसा पस निकलेगा, मतलब इन्फेक्शन अंदर तक फैल चुका है। इन्फ्लेमेशन हो सकता है यूरिनरी ट्रैक्ट का, around the anus and throats and the eye. Inflammation मतलब सूजन होता है, तो यूरिनरी ट्रैक्ट तुम्हें पढ़ाया गया रिप्रोडक्टिव सिस्टम में, एनस के आसपास, ठीक है, थ्रोट और आईज के पास। अब देखो एक और टॉपिक है जिसका नाम है पॉपुलेशन एक्सप्लोजन। अब इसका मतलब क्या है, excessive growth of population within a short duration is called as population explosion. बहुत कम समय में अगर बहुत ज्यादा आबादी बढ़ रही है तो इसको हम पॉपुलेशन एक्सप्लोजन कहते हैं। अब देखो अगर बहुत ज्यादा आबादी बढ़ जाएगी तो जगह की कमी पड़ेगी, रिसोर्सेज की कमी पड़ेगी, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ जाएगा, लोगों को काम नहीं मिलेगा, तो बहुत सारी दिक्कतें हो सकती है, जिसके लिए पॉपुलेशन कंट्रोल बहुत जरूरी है। इसका एक नारा भी तुम, तुमने सुना होगा, हम दो हमारे दो, ठीक है। पॉपुलेशन कंट्रोल करने के लिए कॉन्डम का इस्तेमाल किया जा सकता है ड्यूरिंग इंटरकोर्स, इसको निरोध बोला जाता है। मेल कॉन्डम इस तरीके का होता है, पेनिस है ये, मान लो इस पेनिस के ऊपर ये मेल कॉन्डम चला जाएगा, ठीक है। अगर हम फीमेल कॉन्डम की बात करें तो फीमेल के अंदर जो कॉन्डम होता है उसको डायफ्राम बोलते हैं, ये फीमेल की रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर की तरफ से लगता है, डायफ्राम बोला जाता है इसको। फिर फीमेल कॉपर टीका भी इस्तेमाल कर सकती है, जो इस तरीके से प्लेस कर दिया जाता है, जिससे क्या होता है स्पर्म अंदर जा नहीं पाता है, ब्लॉक हो जाता है स्पर्म। मान लो स्पर्म अंदर गया तो ब्लॉक हो जाएगा, कॉपर टी बोला जाता है इसको। साथ ही साथ कुछ ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स का भी इस्तेमाल किया जाता है, ओरल पिल्स का भी इस्तेमाल किया जा सकता है पॉपुलेशन कंट्रोल के लिए। तो this was all about this chapter. मैंने इस चैप्टर में अपना बेस्ट दिया है with all the time and all the energy I had. Please इसको डिटेल में पढ़ना, टेक्स्ट बुक रीडिंग बहुत जरूरी है, तो टेक्स्ट बुक को रीड करना। किसी भी टॉपिक में डाउट है तो नीचे कमेंट्स में बता देना, और जितने भी क्वेश्चन मैंने तुमसे पूछे हैं उन क्वेश्चन के आंसर जरूर बताना। हम मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, इनके जो भी टॉपिक्स होंगे उसको मैं अलग से भी लाइव आकर के तुम लोगों को पढ़ाऊंगा, तो चिंता मत करो। बट हमारा गोल है पहले 20 चैप्टर को वन शॉट में खत्म करते हैं, उसके बाद लाइव स्टार्ट करेंगे। अगर चैनल पे नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना एंड इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स तक शेयर करना। हैप्पी लर्निंग। और हमने इस चैनल पे और भी बहुत सारे चैप्टर्स कवर किए जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में। Subscribe and share.